Science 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 I don't like, I avoid, but जब प्रशांत भैया Science पढ़ाते हैं तब तो भैया मजा आ जाता है ना। तो आज आ गया हूं तुम्हारे सामने तुम्हें Science पढ़ाने के लिए और बहुत प्यारे तरीके से हम पढ़ने वाले हैं। ये हमारी ABHAY BATCH की पहली क्लास होने वाली है जिसके अंदर हम एक बहुत प्यारा चैप्टर करने वाले हैं। ये वही चैप्टर है जो कि आपसे हर बार बोलता है कि भाई इस मुझे मत भूल, मुझे मत भूल। कौन सा chapter? Chemical equation and reaction. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। आज उसका लेक्चर वन हम करने वाले हैं, बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। बट सबसे पहले ये स्टूडेंट जो मोए मोए लिख रहे हैं ना, इनके तो मैं घर आऊंगा बेटा, तुम्हारे तो मैं घर आऊंगा, है ना। ये इंस्टाग्राम तुम्हारे फोनों से मैं ही डिलीट करवाऊंगा, ठीक है। तो पहले यार वॉइस बताओ, वॉइस बताओ, वॉइस बताओ फटाफट, वॉइस क्या है, है ना। हाँ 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 हाँ, चलो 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 चलो, good evening good evening good evening good evening good evening. Voice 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 voice, everything okay? Okay है तो एक बार ओके लिख देंगे फटाफट, ओके है तो एक बार ओके लिख देंगे, जल्दी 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 जल्दी। यस, चलिए बहुत बढ़िया, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है। आ गए हैं बहुत प्यारे प्यारे हमारे बहुत सारे स्टूडेंट्स आ गए हैं, लाइक भी कर रहे हैं। लाइक करने को मैं कभी बोलता नहीं हूं, तुम कर दोगे, भरोसा है। चलिए तो आज हम बात करने वाले हैं, चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं chemical equation and reaction. And ये जो चैप्टर है ना, ये आपसे एक लाइन बोलता है। लाइन क्या है कि भाई मैं तुझे भूल जाऊं ऐसा हो नहीं सकता। कौन कह रहा है ये? Chemical equation and reaction, कि भाई मैं तुझे भूल जाऊं ऐसा हो नहीं सकता। क्यों? क्योंकि मैं तो तेरे एग्जाम में आऊंगा ही आऊंगा, बट तुम उसे भूल जाओ ऐसा मैं नहीं होने दूंगा, ठीक है। तो मतलब आज ऐसे पढ़ेंगे कि तुम उसे भूलने नहीं वाले। जितनी भी तुम्हारी ये एनसीईआरटी एक्टिविटीज होती है ना, तुम कह रहे हो कि यार भैया एनसीईआरटी एक्टिविटीज करा दो, करा दो, करा दो, करा दो। अरे यार एक एक एनसीईआरटी एक्टिविटीज कराऊंगा और जितना कराऊंगा पेपर में डायरेक्टली सवाल आएगा, गारंटेड गारंटेड। अब तुम बोलोगे भैया पेपर वेपर से सेटिंग कर ली क्या, क्या पता मतलब क्या तरीका है यार। देखो आ, हमें पता होता है किस प्रकार के सवाल आ रहे होते हैं, पिछले तीन चार साल हो गए हैं स्टूडेंट्स को पढ़ाते पढ़ाते, तो हमें पता है, तो भरोसा रखना पड़ेगा आपको। जैसे सुबह दिगराज सर की क्लास हुई, आपने बहुत प्यार दिखाया। आज हमारी फ्री है Science की क्लास है, बहुत सारे बच्चे लिख रहे हैं भैया ऐप पे क्यों नहीं क्लास ले रहे हो। ओहो मजा आ गया यार, नौ हजार स्टूडेंट्स जुड़ चुके हैं, बहुत बढ़िया। दस हजार कर दो इसको, दोस्तों के साथ शेयर कर दो, मजा कर दो, मतलब मजा आ जाना चाहिए, है ना। देखो ऐप पे ये वाली क्लास क्यों नहीं हो रही है, उसका पहला रीजन ये है कि हम यूट्यूब पर आकर पहली FREE CLASS देकर ये बताना चाहते हैं कि हमारा कंटेंट का लेवल ये है, है ना। जो लोग कह रहे हैं ना कि भैया ऐसा क्या कंटेंट दे देंगे तुम्हें 45 डेज के अंदर, उनको दिखाना चाहते हैं। और ये जो बच्चे लिख रहे हैं ना कि भैया हमने पे कर दिया बैच के लिए, सारी क्लासेस यूट्यूब पे होंगी, तो नहीं मेरे दोस्त, सारी क्लासेस हमारी यूट्यूब के अंदर नहीं हो रही होंगी। ऑब्वियस सी बात है, तुम बैच के अंदर हो तो ऐप के ऊपर ही क्लासेस हो रही होंगी। बट आज और कल हम दो दिन बस फ्री जितनी भी हमारी क्लासेस है वो हम यूट्यूब पे लेने वाले हैं। कल आपके शोभित भैया भी आपको पढ़ा रहे होंगे, आज मेरी और दिगराज सर की हो गई, कल शोभित भैया की हो जाएगी। उसके बाद से जो क्लासेस हैं वो हमारी ऐप के ऊपर चल रही होंगी, टेंशन की बात नहीं है। ऐप पे बहुत प्यारे तरीके से पढ़ेंगे, पोल के तरीके से पढ़ेंगे। बट ये जो चीज है यूट्यूब के ऊपर, बस ये जवाब है उन सभी लोगों के लिए जो कि कह रहे थे कंटेंट में दम है क्या, अभी दिखा देंगे, टेंशन की क्या बात है, खड़े हैं ना यहां पर, ठीक है। मजा आ गया, चलो यार टेन थाउजेंड, शुक्रिया।
शुक्रिया। चलिए तो मेरे बारे में बात कर लेते हैं। आप मुझे जानती हो, अबाउट योर टीचर बताने की जरूरत नहीं, नहीं जानते हो अगर कोई नया स्टूडेंट है बता देता हूं। Clear JEE Main and JEE Advance, मैंने 2019 में जेईई मेन जेईई एडवांस जो आईआईटी का एग्जाम होता है वो ऑलरेडी क्रैक कर रखा है। आप जैसे आपके सीनियर बच्चों को आज तक 5000 से प्लस स्टूडेंट्स को आईआईटी में हम एडमिशन दिला चुके हैं पढ़ा पढ़ा कर, और 10वीं में तो ना जाने कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको हम 95% तक दिला चुके हैं। मेंटोर, ये, ये सब ऑथर ऑफ बुक्स ही आपको पता है, ये बोलने की जरूरत नहीं है, ये सब पता नहीं क्यों लिखवा देते हैं, चलो छोड़ो, ठीक है। इसके अंदर आपको क्या क्या मिलने वाला है, केमिकल इक्वेशन एंड रिएक्शन का ये हमारा होने वाला है पहला लेक्चर। पहला lecture chemical equation and reaction के दो पार्ट में मैं आपको पढ़ाऊंगा। आज हम आधा पार्ट करेंगे और कल हम इसका अगला पार्ट करेंगे। दो पार्ट के अंदर ये चैप्टर पूरा समाप्त हो जाएगा। आपने सिलेबस देख लिया होगा, नहीं देखा है तो यार डिस्क्रिप्शन खोलना है, डिस्क्रिप्शन खोलोगे ना तो उसके अंदर एक लिंक मिलेगी, एक लिंक के अंदर टाइम टेबल के लिंक, वो टाइम टेबल के लिंक देख लो, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्या करने वाले हैं, लेक्चर करने वाले हैं। उसके बाद जब ये चैप्टर खत्म हो जाएगा, इस चैप्टर के टॉप 25 क्वेश्चंस मैं आपको देने वाला हूं। ये मेरा वादा है, आपके ऊपर आपको मिल रहा होगा। और अगर आपने ऐप परचेज नहीं कराया ना तो भी मैं आपको ये फ्री में देने वाला हूं। ये वाला कंटेंट मैं फ्री में दे दूंगा, टॉप 25 क्वेश्चन ये मैं सबको दे दूंगा। ऐप खरीदा नहीं खरीदा फर्क नहीं पड़ता, ये सबको दे दूंगा, ठीक है। इसमें क्योंकि इसमें हमारी कोई टेक की कॉस्ट नहीं होती, ये हम आपको फ्री में दे देंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। उसके अलावा लास्ट में सैंपल पेपर वगैरह कर रहे होंगे, एनसीईआरटी की हर एक लाइन इंक्लूड कर रहे होंगे, एक एक लाइन, हर एक लाइन अभी पढ़ाऊंगा, समझ आ जाएगा, टेंशन की बात नहीं है, ठीक है। तो कौन सा चैप्टर है, chemical reaction and equation. But उससे पहले, उससे पहले एक छोटा सा सवाल, नए स्टूडेंट तो नहीं हो, आज तक मुझसे पढ़ा है कभी? अगर पढ़ा है तो भैया आपको पता है मैं स्क्रीन पे क्या लिखने वाला हूं। मैं लिखने वाला हूं हमारा जोश लेवल कितना है यार, है भाई जोश, जोश मीटर कितना है यार, जोश मीटर कितना है, 100 में से लिख दो यार, जोश मीटर कितना है, 100 में से कितना है भैया हमारा जोश मीटर, पहले वो लिख दो, फिर हम मजे करेंगे, फिर हम मजे करेंगे, है ना। आ, लोगों को पता है, पता है, पता है, पता है, अरे यार क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। I know eleven thousand लोग देख रहे हैं, बहुत खुश हूं, मजा आ रहा है, मजे करेंगे, पढ़ाई करेंगे, ठीक है। कितना हंड्रेड, हाँ थाउजेंड नाइनटी नाइन, एक कम नहीं रहना चाहिए। और ये जो आपका जोश है ना, ये क्लास के एंड तक होने वाला है। क्लास एक से डेढ़ घंटे तक जाएगी, बड़ी क्लास नहीं रखूंगा, ठीक है, आपके पास भी टाइम नहीं है ज्यादा तो मुझे पता है। अब देखो टॉपिक्स इसके अंदर हम कवर करने वाले हैं, जैसे change and chemical reaction equation, balancing of chemical equation. आज बैलेंसिंग अगर आपको नहीं समझ आती तो ये वाला जो कॉन्सेप्ट है जो आज मैं आपको सिखाने वाला हूं, उसके बाद आपको बैलेंसिंग में दिक्कत नहीं आएगी। आप बोलोगे प्रशांत भैया मजा आ गया, प्रशांत भैया ये हुई ना बात, ऐसे समझा के जाएंगे, ठीक है। उसके अलावा types of reaction, effect of body, ये सारी चीजें हैं। आज हम कितना करने वाले हैं, आज हम ऊपर ऊपर से सारी चीजें देखेंगे और ये जो बैलेंसिंग ऑफ केमिकल इक्वेशन है इसके ऊपर ज्यादा हम फोकस करेंगे और एनसीईआरटी की जो एक्टिविटीज है वो साथ साथ में करते चलेंगे। कल हम क्या करेंगे, कल हम ये तीन चीजें करेंगे, टाइप्स ऑफ रिएक्शन जितनी भी होती हैं, कॉम्बिनेशन, डिकम्पोजिशन, वो सारी आपको कराएंगे, ऑक्सीडेशन, रिडक्शन और एनसीईआरटी एक्टिविटीज तो हम साथ साथ करते चल रहे हैं, वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। क्वेश्चंस भी बीच बीच में उठाएंगे, टेंशन मत लो। करेंगे स्टार्ट, करेंगे स्टार्ट, चलिए करेंगे स्टार्ट।
करेंगे स्टार्ट? लगा दें आंख, लगा दें आंख, लगा दें आंख। हाँ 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 हाँ, अरे ये जितने भी बोल रहे हैं बैच में कब पढ़ाओगे यार, यहाँ आपको पढ़ा तो रहे हैं, बैच में भी पढ़ाएंगे, अगली क्लासेस बैच के अंदर ही हो रही होंगी, आपके अंदर टेंशन मत लो यार, तुम इतनी टेंशन लेते हो मुझे अच्छा नहीं लगता, टेंशन मत लिया करो, ठीक है। बात करते हैं, ठीक है, स्टार्ट करा जाए। सबसे पहले बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ चेंज। देखो चेंज की बात करते हैं सबसे पहले, है ना, बदलाव। दो प्रकार के बदलाव होते हैं, एक होता है हमारा केमिकल चेंज, एक होता है हमारा फिजिकल चेंज। एक एग्जांपल से समझते हैं। देखो एग्जाम्पल किसका, चिंटू लाल का। अभी जो नाम है ना चिंटू लाल मिंटू लाल, ये आप अगर मुझसे पढ़ोगे तो बहुत बार सुनने वाले हो। चिंटू लाल तुम हो, मिंटू लाल तुम्हारा दोस्त है। हाँ, अगर तुम कोई लड़की हो तो अपना नाम मान लेना, है ना। अच्छा कमेंट में बता देना, अगली बार से लड़कियों का भी नाम हम लेना स्टार्ट कर देंगे, है ना। कमेंट के अंदर लिख देना जो भी लड़कियों का हमें नाम देना दिया, फनी सा कोई नाम बता देना, वो हम देना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो लड़कों का नाम है चिंटू लाल। अब भाई चिंटू लाल के आए टेंथ में मार्क्स कम। अब चिंटू लाल गया अपने पापा के पास और उसने पापा को रिपोर्ट कार्ड दिखाई और बोला, पापा ये मेरे ना प्री बोर्ड में मार्क्स कम रह गए फिफ्टी परसेंट। तो तुम्हारे पापा को आया गुस्सा और तुम्हारे पापा ने जोर से तुम्हें थप्पड़ लगाया, थप्पड़ पड़ा, तुम्हारा गाल हुआ लाल। क्या हुआ? लाल। अब मुझे ये बताओ, ये फिजिकल चेंज है केमिकल चेंज है? मुझे ये बताओ, फिजिकल चेंज है या फिर केमिकल चेंज है? जल्दी बताएं, क्या है ये, क्या है ये? चिंकी मिंकी मत करो यहां पर, क्या है ये, फिजिकल चेंज है केमिकल चेंज है, बताओ। अरे यार थप्पड़ ही तो पड़ा है ना, तो फिजिकल चेंज है ना, कैसी बात कर रहे हो? केमिकल नहीं कन्वर्ट हुए। अब समझना डेफिनेशन, अब मैं डेफिनेशन के ऊपर आ रहा हूं, साथ साथ में मजाक और पढ़ाई की बात साथ में करेंगे। फिजिकल चेंज कौन से होते हैं जिसके अंदर कोई भी केमिकल्स में बदलाव नहीं आता। अरे तुम्हारे गाल पे थप्पड़ पड़ने से कुछ बदलाव आ गया क्या? केमिकल्स कन्वर्ट हो गए क्या? नहीं ना, तो केमिकल चेंज कैसे हुआ यार? फिजिकल चेंज है। केमिकल चेंज क्या होता है? जब सब्सटेंस या फिर कंपाउंड के केमिकल फॉर्मूलाज के अंदर चेंज आ जाता है, ठीक है। I hope ये वाला पॉइंट एकदम क्लियर होगा। डेफिनेशन मैं आपकी स्क्रीन पर यहां पर लाकर रख देता हूं। देखो हम ज्यादा बातें डेफिनेशन में नहीं करते क्योंकि मुझे पसंद नहीं है डेफिनेशन को रटवाना, ठीक है। डेफिनेशन हम रटवाएंगे नहीं, हम समझते चलेंगे। क्या है? Chemical composition changes along with the change in shape and size. जो अपना केमिकल कंपोजिशन होता है वो बदलता है। अब इसका एग्जांपल क्या है? इसका एग्जांपल है रस्टिंग ऑफ आयरन, जंग लगना, जो हम हिंदी के अंदर बोल रहे होते हैं ना, जंग लगना। I hope आपको पता होगा जंग लगना क्या होता है। तो वो जो होता है अपना, उसको हम बोलते हैं रस्टिंग ऑफ आयरन। वो क्या है? Chemical change. लास्ट में इस चैप्टर के रस्टिंग ऑफ आयरन को हम बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। फिजिकल चेंज क्या है? Boiling of water. Boiling of water के अंदर क्या हो रहा है? एच टू ओ था, पहले पानी था, अब एच टू ओ किसमें बदल गया? वेपर के अंदर। क्या केमिकल फॉर्मूला बदला? अरे मेरे दोस्त बोलना है यार, क्या केमिकल फॉर्मूला बदला? अरे मेरे दोस्त एच टू ओ था, अब वेपर में भी तो एच टू ओ ही है। क्या ये एच टू ओ टू की जगह H two O two three four five six ऐसा कुछ हो गया क्या? कंपाउंड बदल गया क्या? हाँ है ना बोल। नहीं नहीं नहीं, तो कैसे हुआ, है ना, समझ रहे हो? अब यहां पर एक बड़ा ही ट्रिकी सा एग्जांपल है जो कि बहुत बार मैंने देखा है पेपर के अंदर पूछा जाता है और लोग उस एग्जांपल को ना भूल जाते हैं, भूल जाते हैं। क्या है वो? Burning of candle. अच्छा मुझे कमेंट में बता दो पहले, बर्निंग ऑफ कैंडल क्या है? बर्निंग ऑफ कैंडल क्या है? क्या वो केमिकल चेंज है या फिर वो फिजिकल चेंज है? मोमबत्ती का जलना, बताएं बताएं, बताएं बर्निंग ऑफ कैंडल क्या है, जल्दी बताएं, जल्दी बताएं, जल्दी बताएं, जल्दी बताएं, क्या है, क्या है, क्या है? आ, ये बच्चों को आता है, बहुत बढ़िया। Burning of candle both category के अंदर आता है, मतलब उसके अंदर केमिकल चेंज भी होता है, फिजिकल चेंज भी होता है। कैसे, मैं आपको समझा देता हूं। वैसे अगर एग्जाम के अंदर आता है ना तो हमें केमिकली चेंज ही लिख के आना है, मैं आपको समझा देता हूं। देखो इमेजिन करते हैं ये है हमारी प्यारी प्यारी सी मोमबत्ती, मेरी ड्राइंग के ऊपर हम बिल्कुल भी नहीं जाएंगे, आ, ये हमारी ये पेड़ सा बन गया, बट ठीक है, ये हमारी मोमबत्ती है। अब मोमबत्ती जल रही है, अब मोमबत्ती जब जलती है तो रिएक्शन होता है, रिएक्शन होता है ना, यहां पर ऑक्सीजन आया, वो ऑक्सीजन बर्न हुआ, ये जो रिएक्शन है वो तो Chemical Reaction है। बट आपकी जो मोमबत्ती है, जो आपकी कैंडल है, उसका जो वैक्स होता है ना, जो वैक्स होता है, जो मोम होता है, वो पिघलने लगता है, वो मेल्ट होने लगता है, ये मेल्ट होने लगा, वो क्या है, वो क्या है, फिजिकल चेंज। ये जो बर्निंग ऑफ कैंडल है ना, इसके अंदर दोनों चीजें होती हैं, केमिकल चेंज और physical change. But majorly exam के अंदर जब पूछा जाता है हमें केमिकल चेंज ही लिखना होता है। बट कभी कभार ये असर्शन रीजनिंग के अंदर सवाल आया था कि बर्निंग ऑफ कैंडल के अंदर दोनों चेंजेस कैसे होते हैं, तो आपको मैंने समझा दिया। अगर स्कूल के अंदर या फिर बोर्ड एग्जाम के अंदर आता है, प्री बोर्ड के अंदर आता है, तो तुम लिख देना कि हमें तो पता है, हमें तो पता है भैया, हमें तो, हमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अगले पार्ट के ऊपर चलते हैं। अच्छा, यहीं पर ही एक छोटा सा सवाल ले ले क्या, पोल सेशन कर ले क्या। आपकी स्क्रीन के ऊपर एक सवाल आ गया होगा, मैं ऑप्शन बनाता हूं, फिर देखते हैं कि पोल सेशन हम कंडक्ट कर सकते हैं क्या। यहाँ पर एक छोटा सा ट्राई मैं अपने एंड से कर लेता हूं। आ जाओ फटाफट, आ जाओ, आ जाओ फटाफट, जल्दी करते चलें, जल्दी करते चलें। चार ऑप्शन मैं आपको दे रहा हूं, है ना, चार ऑप्शन मैं आपको दे रहा हूं और मुझे बताना इसका आंसर क्या है। एक बार क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे फटाफट से पढ़ो, आंसर सोचो, और भैया मैं आपको दे रहा हूं पोल। पोल से क्या करेंगे हम, बस आपका देखते हैं कि कितने बच्चे उत्तर को दे पाते हैं, ठीक है। बताएं, बताएं, A B C D, A B C D, क्या बात है, क्या बात है, बढ़ रहे हैं, बढ़ रहे हैं, वोट बढ़ रहे हैं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो भैया सी को ना बहुत ज्यादा ही परसेंटेज मिल चुका है, लोगों ने आर पार कर दिया है सी को, तो आपको ऑब्वियस सी बात पता है यार, इसका करेक्ट आंसर एकदम सी है। पूछा क्या है, केमिकल चेंज कौन सा है? अरे भाई पेपर कप को मैं क्रश कर रहा हूं, क्या है वो, क्या है वो, फिजिकल चेंज। अगला बॉइलिंग, ये तो मैंने आपको बता ही दिया, फिजिकल चेंज। अगला melting of ice, physical change. एक है बस कंबशन ऑफ चारकोल, है ना, कार्बन जब जलता है तो एक कंबशन तो मैंने आपको बता ही दिया कि कंबशन जो होता है केमिकल चेंज होता है। अरे हाँ है ना बोलते चलेंगे, हाँ है ना बोलते चलेंगे यार, जोश मीटर को एकदम हाई रखना है, नीचे नहीं गिरने देंगे जोश मीटर को, है ना, क्योंकि उन रिश्तेदारों को भी बताना है, वो जो रिश्तेदार तुमसे बोला करते हैं कि यार ये तो कुछ नहीं कर पाएगा, ये तो कुछ नहीं कर पाएगी, उनके घर में दो लड्डू एक्स्ट्रा लेकर जाने हैं रिजल्ट के बाद, ठीक है। चलो आ जाओ फटाफट आगे। Chemical Reaction की बात करते हैं, ज्यादा डेफिनेशन के अंदर हम नहीं घुसेंगे, जैसे कि मैंने आपको बता दिया है। Chemical Reaction होती क्या है, Chemical Reaction होती क्या है। देखो कंपाउंड है, कंपाउंड आए, कंपाउंड मिले और उन्होंने एक नया कंपाउंड फॉर्म कर दिया, वही तो ही Chemical Reaction. अब डेफिनेशन देख लेते हैं, अगर एग्जाम के अंदर पूछा जाएगा तो हम क्या लिख के आएंगे। Chemical reaction is the process in which substance undergo a transformation resulting in formation of new substance.
मतलब अलग अलग सब्सटेंस आए और वो एक नए सब्सटेंस के क्रिएट उन्होंने कर दिया, वो क्या कहलाती है हमारी केमिकल रिएक्शन। अब यहां पर एक चीज पूछी जाती है क्वेश्चन, जो कि कभी कभार एक नंबर का सवाल आ जाता है कि भाई केमिकल रिएक्शन और केमिकल इक्वेशन में डिफरेंस क्या है, है ना। बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, भैया अरे दोनों तो सेम है, ये दोनों तो सेम है, केमिकल रिएक्शन केमिकल इक्वेशन ये दोनों तो सेम है, इन दोनों में डिफरेंस क्या है? अरे डिफरेंस है, केमिकल इक्वेशन जो होती है ना वो रिप्रेजेंटेशन होती है, या फिर मैंने यहां पर आपको लिख भी दिया है chemical equation is a symbolic representation. इस शब्द को याद कर लेना भैया, इस शब्द को याद कर लेना, जहां पर मैं बोलूंगा शब्द को याद कर लेना, मतलब कर लेना, क्योंकि उस शब्द को आप लिखकर आओगे ना तो आपके एग्जाम में फुल नंबर मिलते हैं, ठीक है। क्योंकि मुझे पता है हमारी टीम में बहुत सारे ऐसे टीचर्स हैं जो कि बोर्ड एग्जाम की कॉपी चेक करते हैं, तो मैं पता है, टेंशन मत लो, ठीक है। तो क्या है यहाँ पर सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ क्या, केमिकल रिएक्शन, ठीक है। केमिकल इक्वेशन क्या हो गया, केमिकल रिएक्शन का सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन। जैसे कि जैसे कि सबसे हमारा प्यारा प्यारा आसान सा एग्जाम्पल ले लेते हैं, पानी, है ना, पानी पानी पानी, H2 plus O2 is equals to H2O, पानी बन गया। अब ये बताओ क्या ये इक्वेशन बैलेंस्ड है क्या, क्या इक्वेशन बैलेंस्ड है क्या, बताएं क्या ये इक्वेशन बैलेंस्ड है? बोलते चलेंगे हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना, नहीं है ना, नहीं है ना, नहीं है ना, बहुत बढ़िया। अरे लोगों को पता है, चलो बैलेंसिंग के बारे में आगे बात करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, बैलेंसिंग के बारे में आगे बात करते चलेंगे अपन। अभी आपको पता चल गया कि इक्वेशन बैलेंस नहीं है, केमिकल इक्वेशन क्या होती है, इतना समझ गए, आगे बढ़ते हैं। अब हम आगे बढ़ रहे हैं एनसीईआरटी एक्टिविटीज में। मैंने क्या करा है ना, जो एनसीईआरटी है ना उसको पूरा हमने खोल दिया है। हमने क्या करा है, बीच बीच में जैसे हमने एक टॉपिक पढ़ा उसके बाद एनसीईआरटी उठा ली, दूसरा टॉपिक पढ़ा उसके बाद एनसीईआरटी का जो भी एक्टिविटी वहां पर थी वो उठा ली। तो जितनी भी आपकी एक्टिविटीज है वो भी साथ साथ में कवर होती जाएंगी, बस फोकस आपको बनाए रखना है। क्योंकि होता क्या है ना, बहुत सारे बच्चे शुरू में आते हैं, बोलते हैं आज तो प्रशांत भैया का लेक्चर है, आज तो लेक्चर देखेंगे। धीरे धीरे उनका मैसेज आ जाता है कि राहुल क्या कर रहा है यार भाई, बाहर आ जा, और वो बाहर चले जाते हैं। तो ऐसा नहीं करना है, बिल्कुल बनाए रखना है। एनसीईआरटी एक्टिविटी देखते हैं। सबसे पहली एक्टिविटी हमारी क्या है, उसके अंदर हो क्या रहा है देखना। एक मैग्नीशियम रिबन को लिया जा रहा है, एक मैग्नीशियम एक ऐसे रिबन टाइप का है, उसको लिया जा रहा है और उसको क्या किया जा रहा है ना, उसको जलाया जा रहा है, उसको बर्न किया जा रहा है। जब उसको बर्न करा ना तो बहुत ही हाई फ्लेम निकली, व्हाइट कलर की फ्लेम निकली, और उसके जो एशेज होते हैं ना, जैसे आप कागज को जलाते हो जो राख बच जाती है, उसी प्रकार की इसकी व्हाइट कलर के कुछ हमारे यहां पर एशेज आए हैं। तो ये हमारी एक एक्टिविटी होती है, ऊपर ऊपर से एक्टिविटी बता दी। हम बात करते हैं इस एक्टिविटी में पूछा क्या जाता है, इस एक्टिविटी का रिजल्ट क्या है, क्योंकि वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ध्यान से देखना, आ जाओ। देखो पहली चीज क्या है, magnesium ribbon burns with a white dazzling flame, है ना, मतलब व्हाइट फ्लेम, बड़ी खतरनाक व्हाइट फ्लेम से हमारा जो मैग्नीशियम है वो जल रहा होता है। बट क्यों जलता है ये, क्यों जलता है? क्योंकि मैग्नीशियम का रिएक्शन हो जाता है ऑक्सीजन से और वो बना देता है मैग्नीशियम ऑक्साइड। हाँ है ना, ये सबको पता है क्या, ये सबको पता है क्या, जल्दी बताएं क्या बना देता है मैग्नीशियम ऑक्साइड। जैसे कि यहां पर लिख भी दिया है। अच्छा ये दूसरा पॉइंट ये नोट कर लेना, ऐश में fall into a watch glass, ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इंपॉर्टेंट क्या है ये देखना। It is clear that magnesium burns and changes into a new substance of a new state, और वो क्या है, मैग्नीशियम ऑक्साइड।
Magnesium oxide. Clear है? क्लियर है? वो जो नीचे जो राख बन गई है ना, वो क्या है? Magnesium oxide. ये सवाल पूछे जाते हैं। अब यहां पर सवाल किस प्रकार के पूछे जाते हैं ना, मैं आपको वो भी दिखा देता हूं, सवाल किस प्रकार के पूछे जाते हैं, क्योंकि हमें पता है किस प्रकार के सवाल पूछे जाएंगे, तो वो देख लेते हैं। कौन कौन से दो सवाल इस एक्टिविटी में से पिछले सालों में पूछे गए हैं और तुम्हारे बोर्ड के अंदर भी आ सकते हैं। पहला सवाल तो भैया देखो बहुत सिंपल है, आ जाओ आ जाओ बेटा। पहला सवाल क्या है? पहला सवाल है why magnesium ribbon is cleaned before burning in air. मुझे बताओ किस किस के प्री बोर्ड अभी तक हो गए हैं, उनके प्री बोर्ड में ये वाला सवाल आया था क्या? आया था क्या? कुछ कुछ के में आ सकता है एक दो स्कूल के अंदर कि भाई मैग्नीशियम रिबन को क्यों क्लीन किया गया, कॉम्पिटेंसी बेस्ड के अंदर ये सवाल आ सकता है। आया था कभी तो आया होगा, है ना, पेपरों के अंदर आ जाता है, कुछ के नहीं आता, वो डिपेंड करता है, बट हाँ ये सवाल पूछा जा सकता है। क्यों क्यों हम मैग्नीशियम रिबन को पहले हम करते हैं क्लीन, क्यों करते हैं हम क्लीन, क्यों करते हैं? यस आ रहा है, काफी बच्चों के आया था। क्यों करते हैं क्लीन, पता है क्यों करते हैं? क्योंकि जो मैग्नीशियम होता है ना वो ऑक्सीजन, देखो यहां पर क्या है, मेरे आसपास में क्या है, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन से पहले रिएक्ट कर लेता है और वो अपने ऊपर ना मैग्नीशियम ऑक्साइड की लेयर बना लेता है। जैसे कि मैं दिखाता हूं, ये रिबन है, ये रिबन है, ठीक है, ये अपना एमजी, एमजी ने बोला ऑक्सीजन से आ जाओ कुछ मिलकर करते हैं, कुछ मिलकर करते हैं। इन दोनों ने क्या बोला कि ठीक है मिलकर करते हैं मैग्नीशियम ऑक्साइड। अब इन्होंने क्या बनाया, अपने ऊपर एक लेयर बना दी जिसको इन्होंने नाम दिया क्या, मैग्नीशियम ऑक्साइड, मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो हम क्या करते हैं, मैग्नीशियम रिबन को पहले घिसते हैं, जैसे कि मैग्नीशियम इसकी पूरी लेयर हट जाए ऑक्साइड की, और उसके बाद मैग्नीशियम को बर्न किया जाता है। पहला सवाल हमारा ये था, ठीक है। ये अभी तक मोए मोए कर रहे हैं चैट में यार, तुम्हारे घर आके ना तुम्हारा इंस्टाग्राम डिलीट करा दूंगा मैं, मजाक नहीं कर रहा हूं, तुम्हें मजाक लग रहा है ना। चलो, why the magnesium ribbon should be burned by keeping it is a far. मतलब देखो दूसरा सवाल ये भी पूछा गया था कि मैग्नीशियम रिबन को दूर क्यों रखना चाहिए जो हम उसको जला रहे हैं, क्यों? क्योंकि मैंने पहला पॉइंट बताया था व्हाइट डैजलिंग फ्लेम, वर्ड याद है, व्हाइट डैजलिंग फ्लेम, उसका क्या मतलब, मतलब बहुत ज्यादा उसमें से आग निकल रही होती है जिससे कि हमारी आंखों पे बहुत इफेक्ट पड़ सकता है, इस वजह से जब हम उसको जला रहे होते हैं तो उसको दूर रखते हैं। तो इसका आंसर भी हमने यहां पर लिख दिया है कि बहुत हाई इंटेंसिटी की लाइट प्रोड्यूस होती है जब हम मैग्नीशियम को बर्न करते हैं, जिसकी वजह से उसे दूर रखना चाहिए। कॉम्पिटेंसी में बेटा सवाल आया तो कर लोगे, कर लोगे, है ना। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्या बात है, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है ना, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा, जल्दी बताएं। अगली एक और एक्टिविटी देख लेते हैं। अगली एक्टिविटी हमारी एनसीईआरटी की एक्टिविटी नंबर टू। देखो एक्टिविटी साथ में करते करते चलेंगे, इस चैप्टर में ज्यादा एक्टिविटी है, ऑब्वियस सी बात है, आगे के चैप्टर में कम एक्टिविटी है, इसमें हमें बहुत सारी एक्टिविटीज पढ़नी पड़ेंगी और ये सवाल पूछे जाते हैं इसलिए करा रहा हूं। अगली एक्टिविटी क्या है, देखो इसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, दो कंपाउंड को ले रहे हैं, दो लिक्विड कंपाउंड को ले रहे हैं और उन दोनों को एक दूसरे में मिक्स कर रहे हैं। जैसे कि आ जाओ, आ जाओ भैया, फोकस आ जाओ, फोकस आ जाओ, इधर आ जाओ, एकदम आ जाओ। देखो अब हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले हम सोल्यूशन ले रहे हैं लेड नाइट्रेट का। क्या ले रहे हैं, लेड नाइट्रेट का। लेड नाइट्रेट का मैंने सोल्यूशन लिया। अब उसके अंदर मैंने क्या डाला, उसके अंदर मैंने डाला पोटेशियम आयोडाइड। क्या डाला मैंने, पोटेशियम आयोडाइड। ये मिक्सचर हो रहा है, ठीक है। अब इससे हो क्या रहा है ना, जब हमने इन दोनों सोल्यूशन को मिक्स किया ना तो क्या हुआ ना, येलो कलर का एक प्रेसिपिटेट बन गया। अब तुम पूछोगे भैया प्रेसिपिटेट ये तो आपने बताया ही नहीं यार, ये क्या बोल रहे हो? बता रहा हूं, बता रहा हूं, सुन मेरी बात। पानी ले, उसमें नमक डाल, एक चम्मच डाल, दो डाल, तीन डाल, पांच डाल, छह डाल, पहले तो मिलेगा नमक, मिलता जाएगा मिलता जाएगा मिलता जाएगा, बट एक समय ऐसा आएगा जब नमक नहीं मिलेगा, और जब वो नमक उस पानी के अंदर नहीं मिल पाएगा तो नमक क्या होगा, नीचे बैठता जाएगा, पानी के नीचे बैठता जाएगा। तो वो जो नमक है ना वो क्या है, प्रेसिपिटेट। तो प्रेसिपिटेट क्या होता है बोलो? एक केमिकल रिएक्शन के अंदर जो सॉलिड सब्सटेंस बनता है ना, जो कि डिसॉल्व नहीं हो पाता, वो क्या कहलाता है, प्रेसिपिटेट। अब कोई भी पूछेगा बेटा प्रेसिपिटेट क्या है, क्या बोलोगे? केमिकल रिएक्शन के अंदर एक ऐसी चीज जो कि डिसॉल्व नहीं हो पाती, सॉलिड स्ट्रक्चर के अंदर होती है, ठीक है। तो ये हमारी ऊपर ऊपर से रिएक्शन थी। अब इसके क्या सवाल पूछे जाते हैं उसके बारे में हम बात कर लेते हैं, बट इसकी ऑब्जर्वेशन क्या है? ऑब्जर्वेशन ये है कि यहां पर एक रिएक्शन हो रही है, ध्यान से देखेंगे रिएक्शन, रिएक्शन क्या है, ये क्या है हमारी PbNO3 2, मतलब ये क्या है, लेड नाइट्रेट, ठीक है। लेड नाइट्रेट के सोल्यूशन को हमने क्या करा, पोटेशियम आयोडाइड में मिलाया। जब हमने मिलाया ना तो यहां पर एक रिएक्शन हुई। अब ये रिएक्शन तुम्हें दिख रही होगी, तुम्हें इस रिएक्शन का नाम नहीं पता होगा, बट इस रिएक्शन का नाम क्या है, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। बाद में पढ़ेंगे, टेंशन मत लो, मैं बताऊंगा, मैं चिंटू लाल मिंटू लाल की कहानी से तुम्हें समझा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। अभी बस आप रिएक्शन पढ़ते जाना, ठीक है। ये रिएक्शन कभी कभार पूछी जाती है, नोट कर लेना। अब देखो हुआ क्या ना, इन दोनों को जब हमने करा तो इनके अंदर एक रिएक्शन हुई जिसको हम नाम दे रहे हैं डबल डिस्प्लेसमेंट, बाद में बात करेंगे, जिसकी वजह से कंपाउंड क्या बन गया, एक कंपाउंड ये बन गया, एक कंपाउंड ये बन गया, ठीक है। अब वो जो सॉलिड कंपाउंड है ना, जो येलो कलर का प्रेसिपिटेट है ना, वो क्या है, वो ये है, वो क्या है, वो ये है। इसको हम क्या बोल रहे हैं, लेड आयोडाइड। क्या बोल रहे हैं, लेड आयोडाइड, ठीक है। लेड आयोडाइड क्या है, प्रेसिपिटेट है येलो कलर का। अब होता क्या है, सवाल कैसे आते हैं, एक मिनट, यहां पर सवाल आगे दे रखे हैं नहीं दे रखे, दे रखे हैं नहीं दे रखे, एक मिनट नहीं दे रखा, यही हम यही बात कर लेते हैं। इसके अंदर एक बार सवाल पूछा गया था डायरेक्टली, ये मिक्सचर लिए, इन दोनों मिक्सचर का हमारा नाम हमें दिया गया था कि हमें यार PbNO3 दिया और हमारे पोटेशियम आयोडाइड दिया। अब हमने इन दोनों को मिक्स करा तो येलो कलर का प्रेसिपिटेट बनता है। अब उसका नाम बताओ, डायरेक्टली पूछ लिया, उसका नाम बताओ, तो नाम क्या था उसका, लेड आयोडाइड। अगर ये नाम याद नहीं रहता कुछ मत करना, ये दोनों मिक्स हो रहे हैं, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन लगा देना और आंसर निकाल देना। अगर डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन नहीं आती, आगे हम बात करेंगे, टेंशन की बात नहीं है। क्लियर है क्या? हाँ ना बोल यार, हाँ ना बोल, जल्दी जल्दी जल्दी। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? नोट्स कहां मिलेंगे? नोट्स ऐप के ऊपर मिल रहे होंगे, टेंशन की बात नहीं है। नोट्स आपको ऐप के ऊपर मिल रहे होंगे, है ना। जितने भी यूजर आ चुके हैं ABHAY BATCH के अंदर उनको तो ऑब्वियसली बातें मिल रहे होंगे, जो नहीं भी आए हैं उनको भी नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। टेंशन की बात नहीं, आप पढ़ाई पे फोकस करो, बाकी चीजें हम संभाल लेंगे, यहाँ पर खड़े हैं तुम्हारे लिए, ठीक है। तो ये हमारी थी एक्टिविटी नंबर टू। समझ गए सवाल कैसा पूछा जाता है? अब मैं दिखा भी देता हूं, पिछले सालों के अंदर एक सवाल पूछा भी गया था, मैं यहां पर पूरी रिसर्च कर कर आया हूं, मैं ऐसे नहीं आ गया हूं कि चलो यार आज कुछ तूफानी करते हैं, ऐसे नहीं आया हूं, मैं रिसर्च कर कर आया हूं। यहां पर देखेंगे आपको एक सवाल पूछा गया था सैंपल क्वेश्चन पेपर का 2021 के अंदर। सवाल क्या था? Reema took 5 ml of lead nitrate solution in a beaker and add approximately 5 ml of potassium iodide.
अब वो क्या ऑब्जर्व करेगी, ये सवाल आया था। अब अगर किसी ने प्रशांत भैया का लेक्चर देखा होता और उसे पता होता कि अरे यार ये तो एक्टिविटी का सवाल है, तो वो क्या लगा था इसका आंसर बताएं, क्या लगा था, क्या लगा था? बहुत सही, बहुत सही, क्या लगा था? येलो प्रेसिपिटेट, अभी बताया, अभी बताया। तो इस प्रकार से सवाल आ रहे होते हैं। देखो मैंने आपको बता दिया सीबीएसई वालों के लिए स्पेशली कॉम्पिटेंसी बेस्ड के जो हमारे सवाल हैं बढ़ चुके हैं, फिफ्टी परसेंट आ रहा है, एमसीक्यू आने वाले हैं भर भर के, तो एमसीक्यू की प्रैक्टिस करते रहनी है हमें, ठीक है, एमसीक्यू की प्रैक्टिस करते रहनी है। वो जो मैं आपको पच्चीस सवालों की दूंगा ना, उसके अंदर मैं पंद्रह क्वेश्चन आपके एमसीक्यू रखूंगा, और उसके बाद जो हमारे बचे हुए दस सवाल होंगे ना, वो मैं क्या करूंगा, वो मैं आपको कॉम्पिटेंसी बेस्ड टाइप के दूंगा। मैं आपको वो थ्री मार्कर फोर मार्कर वो सब नहीं दूंगा। क्यों नहीं दूंगा? क्योंकि यार वो आप कर लोगे, उसमें नंबर नहीं करते, नंबर करते हैं एमसीक्यू और कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन में। वो उनकी मैं अलग से शीट दूंगा जिनकी हम डाउट सॉल्विंग वाले दिनों में प्रैक्टिस कर रहे होंगे। I guess ये एकदम क्लियर है, ये एकदम क्लियर है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। अगली एक्टिविटी पे ऊपर बढ़ने से पहले एक दो चीजों के बारे में बात कर लेते हैं। कहां गई वही चीजें, आ जाओ बात कर लेते हैं। कैरेक्टरिस्टिक्स, कैरेक्टरिस्टिक्स, क्या बात है, कॉन्टिन्यूसली ग्यारह हजार बच्चे हैं। क्या इस नंबर को हम बारह तक ले जाएं क्या यार, क्या कहते हो यार, बारह तक ले जाते हैं, है ना। आ जाओ, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ केमिकल रिएक्शन। अब हम बात कर रहे हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ केमिकल रिएक्शन, ध्यान से सुनते चलना है, ज्यादा मतलब ऐसा नहीं है बहुत ज्यादा भारी है, कुछ भारी नहीं है, आसानी से पढ़ लेंगे, देखते चलेंगे। देखो पहली चीज चेंज इन कलर, ये सवाल कभी ऐसे पूछा नहीं जाता, बट आपको रिएक्शंस आनी चाहिए, ध्यान से देखना। चेंज इन कलर, कभी कभार क्या होता है, केमिकल रिएक्शन होती है और रंग में बदलाव आ जाता है। जैसे कि आपके कुछ दोस्त होते हैं ना जो कि एग्जाम के दिनों में अपने रंग बदल लेते हैं, है ना, देखोगे ना कुछ दोस्त जो कि बोलते हैं कि भैया मैंने तो कुछ नहीं पढ़ा था और उनके नंबर आ जाते हैं। तो उसी प्रकार से केमिकल रिएक्शन के भी रंग बदल जाते हैं कुछ कुछ केसेस के अंदर। जैसे कि एक रिएक्शन यहां पर मैं स्क्रीन के ऊपर लिखकर आया हूं, ध्यान से देखेंगे रिएक्शन क्या है, Fe plus C U S O four. पहले इसका कलर था ब्लू, अब क्या हुआ, इसने रंग बदल लिया, रंग क्या हो गया, ब्लू ग्रीन, मतलब ग्रीनिश कलर का हो गया। तो यहां पर क्या हुआ, रंग बदल लिए गए। तो केमिकल इक्वेशन के अंदर ये सारी चीजें होती रहती हैं। दूसरा पॉइंट क्या है, चेंज इन टेम्परेचर। कभी कभार क्या होता है, टेम्परेचर भी बदल जाता है। रिएक्शन जब हम कर रहे थे जब तो सारी चीजें ठंडी थी, बट रिएक्शन के बाद बहुत हीट निकलती है। जैसे कि इसका भी एक एग्जांपल, एग्जांपल क्या है, कैल्शियम ऑक्साइड को जब हम पानी में मिलाते हैं। अच्छा तुमने कैल्शियम ऑक्साइड देखा है क्या अपने घरों के अंदर देखा है कैल्शियम ऑक्साइड? किस किसने देखा है कैल्शियम ऑक्साइड? पता है क्या कैल्शियम ऑक्साइड क्या होता है? देखा है क्या? देखा है क्या? देखा है? <laughs> देखा ही होगा, है ना। कैल्शियम ऑक्साइड घरों में आपके पुट्टी वगैरह हुई होगी, कैल्शियम ऑक्साइड, कुछ याद आ रहा है, कुछ याद आ रहा है, कुछ याद आ रहा है, हाँ कुछ याद आ रहा है, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, है ना। तो देखो इससे क्या बनता है हमारा, ये बन रहा है हमारा, है ना। उसके बाद हमारी हीट रिलीज हो रही होती है, हीट रिलीज हो रही होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि कभी कभार हमारी हीट वगैरह भी रिलीज हो रही होती है। हाँ चूना लोगों को पता है यार, क्या बात है। आ जाओ, चेंज इन स्टेट के बारे में बात करते हैं। कुछ कुछ केमिकल रिएक्शन इक्वेशन के अंदर चेंज इन स्टेट भी हो रही होती है। जैसे कि हाइड्रोजन था और ऑक्सीजन था, दोनों गैसियस फॉर्म में थे, पर जब दोनों ने मेल मिलाप मिलाया तो उन्होंने पानी ही हो गया। पानी मतलब लिक्विड स्टेट, ठीक है, दोनों gas gas equals to liquid, ऐसा भी कभी कभार हो जाता है। उसके वाला क्या है, एवोल्यूशन ऑफ गैस, मतलब बहुत सारी ऐसी रिएक्शन भी होती हैं जिसके अंदर गैसेस रिलीज होती हैं, जैसे कि एक ये हमारी रिएक्शन है जिसको अभी हम एक्टिविटी में पढ़ रहे होंगे, and this is one of the most important reaction. जहां पर मैं बोल रहा हूं इंपॉर्टेंट है मतलब है, ठीक है, बोल दिया इंपॉर्टेंट है मतलब पूछा जाएगा तो तुम ढंग से पढ़ोगे। अब ये जो लास्ट वाली रिएक्शन है ना, इसकी एक्टिविटी हम देख लेते हैं, ठीक है। अब आ जाओ इसकी एक्टिविटी के ऊपर आ जाओ कि ये जो रिएक्शन है इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है और बार बार इस पे सवाल क्यों पूछा जाता है। आ जाओ भैया, बैक करते हैं हमारी एक्टिविटी वाले सेशन पे। कहां गया, कहां गया, कहां गया, ये रही, ये रही, ये रही, आ जाओ। एनसीईआरटी एक्टिविटी क्या है? To observe and compare the reaction of zinc with hydrochloric acid. ध्यान से देखना, कर क्या रहे हैं हम, हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड को ले रहे हैं या फिर हम H2SO4 को ले रहे हैं, मतलब सल्फ्यूरिक एसिड को ले रहे हैं, ठीक है। इमेजिन करते हैं ये मेरा, यहां पर आपको बनाकर ही दिखा देता हूं यार, ये मेरा एक बीकर है। बीकर कैसा बनाते हैं यार, बीकर ऐसा बना लेते हैं यार। इसके अंदर मेरा क्या है, इसके अंदर मेरा HCl है, H2SO4 कुछ भी मान लो, ठीक है, HCl या फिर H2SO4 है मेरा, ठीक है। अब हो क्या रहा है ना, इसके अंदर मैंने जिंक के ग्रेन्यूल्स डाल दिए, मतलब जिंक जो होता है ना उसके ऐसे छोटे छोटे गोली की शेप में मैंने इसके अंदर डाल दिया। मैंने इसके अंदर क्या डाल दिया भैया, जिंक डाल दिया, जिंक डाल दिया, जिंक पटक दिया, ठीक है। अब रिएक्शन हुआ, गैस रिलीज हुई। अब उस गैस को ना मैं पाइप से लेकर गया, मैंने उस गैस को पाइप से लेकर गया और मैंने उसको सॉल्टी वाटर के अंदर, मतलब सॉल्ट के अंदर डाल दिया है ना, सोप वाटर आप मान सकते हो, यहां पर आप लिख लेना, सोप वाटर के अंदर मैंने उसको डाला। वो जो गैस रिलीज हुई थी, ध्यान से समझते चलना, पॉइंट टू पॉइंट कनेक्ट कर रहे हैं, सोप वाटर के अंदर मैंने उसको डाला। अब क्या हुआ ना, बबल्स निकले, गैस आई सोप वाटर के अंदर और बबल्स निकले। अब ये जो बबल्स थे ना, ये जो बबल्स थे, इनमें आग लगने लग गई। ये बबल्स फ्लेमेबल थे, फ्लेमेबल, इन बबल्स में आग लगा सकते थे। अगर हम लाइटर लगाते ना उसकी तरफ, तो उन बबल्स के ऊपर आग लग रही थी। ये है रिएक्शन। अब यहां पर हमें समझना पड़ेगा एक रिएक्शन इसके अंदर हो रही है, रिएक्शन हम समझ लेते हैं हो क्या रहा है ना, एक रिएक्शन हो रही है जिसमें कि हमारा जिंक कंबाइन कर रहा है H2SO4 या फिर HCl के साथ, और ये क्या कर रहा है ना, यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो रही है। आगे बात करेंगे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के बारे में, बट यहाँ पर रिएक्शन हो रही है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, जिसके अंदर क्या हो रहा है मेरे दोस्तों, हो क्या रहा है ना कि जो हाइड्रोजन है ना ये बाहर निकल जा रही है और ये बना रहा है हमारा ZnSO4 और हाइड्रोजन गैस जो है ना वो निकल रही है। मतलब ये जो ट्यूब थी ना इसमें से गैस जा रही थी हमारी हाइड्रोजन, हाइड्रोजन गई सोप वाटर के अंदर, उसके बाद क्या हुआ, बबल्स निकले। और आपको पता होगा, नहीं पता है तो आज जान लो, हाइड्रोजन जो होती है ना वो बहुत ज्यादा फ्लेमेबल होती है। फ्लेमेबल समझते हो, जिसके अंदर आग लग सकती है, है ना, जिसके अंदर आग लग सकती है। इतना हम समझते चलेंगे। क्लियर है क्या, क्लियर है क्या, जल्दी बताओ। यही पूरी एक्टिविटी है, हमने इसको समझा लिया प्यारे तरीके से, कोई दिक्कत क्या, कोई दिक्कत क्या, जल्दी बताएं, कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी। और ये अभी तक जो तुम चैट में ये हाय नेहा हाय सुनैना कर रहे हो, कृपया करके बंद कर दो, है ना मेरे दोस्तों, है ना, ये करना प्लीज आप बंद कर दो।
दिक्कत होगी आप ही लोगों को, मतलब पढ़ाई की हम यहाँ बात कर रहे हैं तो मत करो, है ना। और उन लोगों के लिए वो मैं एक लाइन बोलता हूँ ना अपने हर एक सेशन के लिए कि दिल ने ये कहा है दिल से, दिल ने ये कहा है दिल से, तेरा कट रहा है फिर से, ठीक है। आ जाओ भैया आगे, आगे हम क्या बात कर रहे हैं, ये हमने वही वाली पूरी चीजों के बारे में बात कर ली है। ये जो हमारा रिएक्शन था पूरा मैंने आपको बता दिया। अब इसमें से सवाल कौन कौन से प्रकार के पूछे गए हैं वो आप समझ लीजिएगा। यहाँ पर हमने सवाल ऐड करे हैं क्या, एक मिनट जरा, हाँ सवाल हमने ऐड करा है। ये सवाल पूछा गया था एमसीक्यू के अंदर, एमसीक्यू के अंदर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के अंदर इस एक्टिविटी से सवाल आया था। एक्टिविटी क्या है, एक्टिविटी है identify the gas in the following experiment. मतलब डायरेक्टली इस फोटो को लगा दिया गया और पूछ लिया कि भैया गैस कौन सी निकली थी, तुम तो ये बता दो, है ना। तो जो बच्चे एक्टिविटी पढ़ के आए थे उन्हें आता था, जो नहीं पढ़ के आए थे वो कह रहे हैं अरे भैया ये क्या कर दिया, कुछ समझ नहीं आ रहा। तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पर आंसर क्या आएगा, बोलो यार, बोलो यार, हैं कार्बन डाइऑक्साइड क्या ऑक्सीजन, अरे नहीं यार हाइड्रोजन, ठीक है, सही है सही है सही है सही है सही है सही है। I guess आधा घंटा सेशन को हो गया है, तो आ, आधे घंटे के बाद अच्छा आ, मैं एकदम क्लियरली दिख रहा हूँ ना, कोई दिक्कत तो नहीं है ना, मतलब लैग वगैरह तो नहीं हो रहा है ना, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि लैग वगैरह थोड़ा बहुत मुझे दिख रहा है, लैग वगैरह तो नहीं हो रहा है ना गाइस, एकदम क्लियर हूँ ना मैं, एकदम क्लियर हूँ, सही है सही है, चलो है ना। आधा घंटा हो गया है तो एक बार जोश मीटर चेक कर लें क्या, जोश मीटर एक बार बता दो फिर से, आधे घंटे के बाद कितना है यार जोश, खत्म तो नहीं हो गया, खत्म तो नहीं हो गया, हंड्रेड में से है, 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 अभी भी ग्यारह हजार बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं, है क्या जोश, हंड्रेड में से कितना है बोल यार जल्दी, ठीक है, नो लैग है एकदम, बहुत सही, जोश बढ़िया रहना चाहिए एकदम। अब हम आगे बढ़ रहे हैं, अब हम आगे बढ़ते हैं बैलेंसिंग ऑफ Chemical Equations, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक, आज ऐसे समझते चलेंगे बैलेंसिंग को कि भैया आप बोलोगे मजा आ गया, ठीक है। बैलेंसिंग में करना क्या होता है सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं, दो चीजें हम समझते हैं, ठीक है। इस रिएक्शन को हम उठाते हैं और हम दो चीजें समझते चलते हैं, आ जाएंगे। इस रिएक्शन को मैंने उठाया और मैंने कहा यार एक तो होता है रिएक्टेंट, हाँ, दूसरा होता है प्रोडक्ट। रिएक्टेंट कौन सा होता है, रिएक्टेंट होते हैं ये, ये प्रोडक्ट क्या होता है ये। जब हमें कोई भी रिएक्शन को बैलेंस करना होता है ना, तो हमें क्या करना होता है ना, रिएक्टेंट में जितने भी एलिमेंट्स हैं, क्या बोल रहा हूं मैं, ध्यान से सुनते चलेंगे, रिएक्टेंट में जितने भी एलिमेंट्स हैं उनको हमें बराबर करना है किसके, अरे बोलना यार किसके, ये जो प्रोडक्ट में जितने एलिमेंट हैं। मतलब यहां पर गिनती गिनो, गिनती गिनो भाई मेरे साथ एक बार फटाफट से। हाइड्रोजन कितने हैं, टू, ऑक्सीजन कितने हैं, अपने ऑक्सीजन भी हैं टू, यहां पर हाइड्रोजन कितने हैं टू, बट यहां पर ऑक्सीजन तो भैया एक ही रह गया। तो क्या ये बैलेंस्ड है, क्या ये बैलेंस्ड है? नहीं है, नहीं है, ऑब्वियस सी बात है, तो इसे बैलेंस करना पड़ेगा।
अब देखो ये तो बहुत छोटी सी इक्वेशन है, इसमें तो तुम्हें भी पता है कि अगर हमें बैलेंस करना है तो हम वो हिट एंड ट्रायल वाला जो हमारा नॉर्मल मेथड होता है उससे हम कर लेंगे। कैसे करेंगे, हमें पता है कि यार हमारे यहाँ पर ऑक्सीजन कम है, तो मैं क्या करूंगा, इस पूरी इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दूंगा। बट जब मैं टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो अब यहां पर हाइड्रोजन दो नहीं रहे, अब यहां पर हाइड्रोजन हो गए चार। तो उसको बैलेंस करने के लिए मुझे इस हाइड्रोजन को भी दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ये तो बहुत सिंपल है, ये क्वेश्चन तो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, नवी क्लास के अंदर भी पढ़ा था, ये मुश्किल नहीं है। मुश्किल सवाल मैं आप दिखाता हूं, है ना, तो जो तुम खुश हो रहे हो ना, अरे यही था, ना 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 अभी समझेंगे, है ना। ये मैं देखो पहले एक आसान तरीका बता रहा हूं और उसके बाद मतलब दूसरा मैं एक ट्रिक बताऊंगा, वो हमारी सीक्रेट ट्रिक है, तो उस ट्रिक के बारे में ज्यादा लोगों को नहीं बताना है, हमारे पास ही पहुंचनी चाहिए। अभी हम जो स्कूल्स के अंदर मेथड बताया जाता है उसके बारे में बात कर रहे हैं, लास्ट में हम ट्रिक बताएंगे, ठीक है। हमारे पास ट्रिक होती है छोटी मोटी। आ जाओ अब हम सॉल्व करते हैं इसको, ठीक है। Fe plus H two O is equals to Fe three O four H two. अब हम क्या करेंगे, अगर हम स्कूल का कोई भी पेपर दे रहे हैं तो हम क्या करेंगे, जल्दी बताएं, जल्दी बताएं हम क्या कर रहे होंगे। सबसे पहले हमारा स्टेप क्या है, सबसे पहले हमारा स्टेप क्या है इसके अंदर, पहला हमारा इसके अंदर स्टेप है कि हम लिख लेंगे कि रिएक्टेंट में कितने एलिमेंट है, प्रोडक्ट में कितने एलिमेंट है। जैसे कि मैंने लिखा, ये है मेरा आयरन, आयरन कितना है एक रिएक्टेंट में, बट प्रोडक्ट में कितने हैं तीन, दिक्कत की बात। अगला क्या है, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन कितने हैं रिएक्टेंट में दो, बट प्रोडक्ट में भी दो, ठीक है, okay tata bye bye good bye कर देंगे इसको तो। अगला क्या है, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन एक है बट यहां पर चार हैं, बहुत समस्या है भैया, बहुत समस्या है। एक एक करके हम बैलेंस कर लेंगे। क्या करेंगे, अच्छा ठीक है, यहां पर नाइट्रोजन एक है तो हम क्या करते हैं, नाइट्रोजन वाले कंपाउंड को तीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत है ना। नाइट्रो, अच्छा नाइट्रोजन बोल रहा था क्या मैं, सॉरी आयरन, आयरन, अच्छा मैं नाइट्रोजन बोल रहा था क्या, बता दिया करो यार तुम, मैं नाइट्रोजन नाइट्रोजन बोल रहा हूं, है नाइट्रोजन तो नहीं बोला ना, नेटवर्क प्रॉब्लम, अरे ना ना नेटवर्क प्रॉब्लम नहीं है, एकदम बढ़िया दिख रहा हूं यार, ऐसे क्यों कह रहे हो तुम, है ना। चलो आयरन के बारे में बात कर रहे थे, तो आयरन को हम क्या करेंगे कि हम तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हम यहां क्या करते हैं, तीन से मल्टीप्लाई कर दिया। अब दूसरी समस्या ऑक्सीजन, ऑक्सीजन एक है, यहां पर भैया चार है, तो अब हम क्या करें, ऑक्सीजन को मुझे चार से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो अब मैं यहां पर क्या करता हूं, इस जगह पर थोड़ा सा भैया जूम इन कर लें क्या, इस जगह पर मैं चार से मल्टीप्लाई कर देता हूं, इसको मैं फोर से मल्टीप्लाई करता हूं। पर जैसे ही मैंने इसको फोर से मल्टीप्लाई करा तो एक और समस्या खड़ी हो गई। अब हाइड्रोजन कह रहा है कि भैया मुझे तो भूल गए, मुझे तो देखो मेरी तो पूरी स्थिति बदल चुकी है, कैसे। अब यहां पर हाइड्रोजन हो गए हैं आठ और यहां पर हाइड्रोजन कितने हैं हमारे दो। अब क्या करना पड़ेगा, इस हाइड्रोजन को भी चार से मल्टीप्लाई कर दो यार, और इसको भी बोलो चल निकल, ठीक है ठीक है ठीक है क्या, ठीक है क्या, क्लियर है, मजा आ रहा है क्या, क्लियर है क्या, समझ आ रहा है क्या, जल्दी बोलते चलेंगे। फाइनल इक्वेशन क्या बनती चलिए, फाइनल इक्वेशन लिख लें क्या, लिख लें या लिखने की जरूरत नहीं है, जल्दी बोलो यार, लिखने की जरूरत है क्या, चल लिख ही लेते हैं यार। तुम कहोगे प्रशांत भैया ने फाइनल इक्वेशन नहीं करके औकात दिखा दी है ना, तुम फिर वो वाला मीम चला दोगे, अच्छा नहीं लगेगा मुझे, इसलिए पहले ही लिख लेते हैं F E three O four plus four H two O. ठीक है, ठीक है, ठीक है, सही है, एकदम क्लियर है, एकदम क्लियर है, एकदम क्लियर है। अब तो डन है, अब तो कोई समस्या नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं, एकदम बढ़िया, आगे बढ़ते हैं, आ जाओ। ये हमारी पहली क्वेश्चन थी, ये इसमें बता रखा है यार, ये, ये इतने सारे अलग-अलग मेथड होते हैं। आपको मैंने जो ये हिट एंड ट्रायल वाला मेथड बताया ना, अपन को सिर्फ यही फॉलो करना है, ज्यादा इधर उधर नहीं घूमना है, ठीक है। अच्छा ये वाला ही तो हमने अभी सवाल करा है, एफ वाला। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्या है? अगला सवाल एक सिंपल सा सवाल देखें, इसको क्या सॉल्व करोगे, इसको कैसे सॉल्व करोगे बताओ, दिमाग लगाओ यार। हम क्या करेंगे, हम वही टेबल बनाएंगे, हम लिखेंगे सीयू, सीयू कितने भैया, सीयू कितने, एक, और प्रोडक्ट साइड में कितने हैं, एक, ठीक है भैया सही है। ऑक्सीजन कितने हैं, ऑक्सीजन है यहां पर दो, प्रोडक्ट साइड पे कितना है, एक। तो हमें क्या करना होगा, ऑब्वियस सी बात है इस चीज को दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यहां पर मैंने दो से मल्टीप्लाई करा, जैसे ही मैंने दो से मल्टीप्लाई करा तो भाई कॉपर आ गया मेरे पास। कॉपर मेरे से कह रहा है भैया मेरे को भूल गए यार, मेरी देखो यहां पर दो की हालत हो गई है, मैं भी यहां पर दो में कन्वर्ट हो चुका हूं, मुझे भी तो बैलेंस करो। तो फिर हमने क्या करा, इसको भी दो से मल्टीप्लाई कर दिया। बताओ यार, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई समस्या, कोई परेशानी है ना, क्लियर है। चलिए आ जाओ आगे, चलो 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 एक और कर लेते हैं। ये लल्लू वल्लू क्वेश्चन कौन लिख लाया, ये आसान आसान से क्वेश्चन करोगे क्या तुम बैठ के, मुश्किल करा दें क्या? चलो कर लो यार, मुश्किल भी करा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, अपने ही हाथ में सब, क्या टेंशन है, क्या टेंशन है जब सब अपने ही हाथ में। आ जाओ, ये स्कूल वाला मेथड आपको मैं करा रहा हूँ। Al plus O two is equals to क्या है अपना, एक मिनट इसको मिटा लेते हैं, आ जाओ, Al plus O two Al two O three, वही लिखते हैं एल्यूमिनियम, क्या लिखते हैं, वही लिखते हैं अपन कि एल्यूमिनियम क्या है, एल्यूमिनियम जो है हमारा वो है हमारा एक, यहां पर कितना है दो, लिखते चलेंगे फटाफट से, देखते चलेंगे। और अपना क्या है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कितना है यहां पर दो, और यहां पर कितना है तीन, यहां पर कितना है तीन। कैसे करेंगे बैलेंस, कैसे करेंगे बैलेंस, यहां पर तो थोड़ी समस्या होने लगी है भैया, यहां पर कैसे होगा यार बैलेंस, ये थोड़ी समस्या वाली बात हो गई है, है ना। मल्टीप्लाई किससे करेंगे समझ नहीं आ रहा है, बताओ बताओ जल्दी बताओ। पता है हम क्या करते हैं इस कंडीशन के अंदर, इस कंडीशन के अंदर हमें करना क्या होता है, आप सोचो कि आपके लिए बेस्ट वे क्या है, आप इस ऑक्सीजन को इस ऑक्सीजन के बराबर कैसे बना सकते हो। अगर मैं, अगर मैं इस वाले ऑक्सीजन को, ये वाला जो ऑक्सीजन है इसको मैं तीन से मल्टीप्लाई करूं और इस वाले ऑक्सीजन को मैं दो से मल्टीप्लाई करूं तो क्या दोनों बराबर हो जाएंगे? हाँ भैया बात तो सही है यार, भैया बात तो एकदम सही करते हो, है ना। जल्दी बताओ, क्लियर है क्या, क्लियर है क्या, क्लियर है क्या, बताओ, है ना। तो क्या करूं मैं, इसको मैं भैया तीन से मल्टीप्लाई कर देता हूं और इसको मैं दो से मल्टीप्लाई कर देता हूं। जैसे ही मैंने दो से मल्टीप्लाई करा तो यहां पर टोटल एल्यूमिनियम दो को कट के कितने हो गए, चार। तो अब मैं क्या करूंगा, इसको भी मैं चार से मल्टीप्लाई कर लूंगा, तो भैया बन गई final four A L plus three O two is equals to two L two O three. क्या कोई समस्या, क्या कोई समस्या, कोई समस्या का निवारण आपको चाहिए तो बताएं फटाफट से, जब तक मैं पानी वानी पी लेता हूं, है ना, बताएं यार।
बताएं, लाइक नहीं दिख रहे मुझे दस हजार, लाइक नहीं दिख रहे मेरे को दस हजार है ना। चलो अगला, अगला आ जाओ। अगला सवाल क्या है? अगला सवाल देखेंगे फटाफट से। अगला सवाल देखेंगे, कार्बन मोनोऑक्साइड का एक प्यारा सा सवाल आया है हमारे पास, इसको भी कर दो यार बैलेंस। अब तो मुझे कराने की जरूरत नहीं है छोटे मोटे सवाल, ये छोटे मोटे सवाल भी बैलेंस कराऊंगा क्या यार मैं यार, अब बताओ ये छोटे मोटे सवाल भी मैं बैलेंस कराऊंगा क्या? जल्दी बताएं, कर दो यार, कर दो फटाफट, जब तक मैं चैट देख लेता हूं आपकी। आप इस पूरे को आ, कर दो सॉल्व, कोई बड़ी चीज नहीं है इसके अंदर। कर दिया, सही है, कर दिया क्या? जल्दी बताएं, हो गया, डन है, डन है क्या? चलो आगे बढ़े इससे, आगे बढ़े इससे। अरे यार लो यार, क्या गया, कहाँ गया? कार्बन, कार्बन उठा लो, एक, ये कितना है, ये कितना है भैया? एक। ऑक्सीजन यहां पर कितने हो गए? ऑक्सीजन कितने हैं? तीन। यहां पर कितने हैं? बोल यार, यहां पर कितने हैं? इस कंडीशन के अंदर क्या करना होता है? इस कंडीशन के अंदर क्या करना होता है? एक को दो से कर दो, एक को तीन से मल्टीप्लाई कर दो, मतलब हमें ओवरऑल दोनों को बराबर बनाना है, हमें ओवरऑल दोनों को बराबर बनाना है। ये क्या हो रहा है भाई, ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है? हाँ, बोर्ड के अंदर, बोर्ड के अंदर ये भूतिया एक्टिविटी कैसे हो रही है भाई? तुम लोगों ने कुछ गलत कर दिया क्या बोर्ड के साथ? खुद ही हिल रहा है बोर्ड यार, ऐसा मत किया करो। रात को एक तो क्लास ले रहा हूं मैं, तुम डरा रहे हो, है ना। तो अब इन दोनों को बैलेंस कर देना। I hope ये कर लोगे यार, इस क्वेश्चन को मैं नहीं करा रहा हूं, हमें और इंपॉर्टेंट सवाल करना है, ठीक है, हमें और इंपॉर्टेंट सवाल करना है। आगे बढ़ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, आ जाओ यार। अनलॉक अनलॉक कैसे हो रहा है खुद ही? क्या सिस्टम है, क्या सिस्टम है, क्या सिस्टम है? चलो, है ना, आगे बढ़ते हैं। एक इंपॉर्टेंट सवाल के बारे में बात कर रहे थे, ये एक इंपॉर्टेंट सवाल, आ जाओ फटाफट से इस सवाल के ऊपर, इस सवाल के ऊपर आ जाओ, आ जाओ, करें, कर लो, कर आ जाओ। देखो इस अब अब यहां पर ना हम हमारी ट्रिक वाले मेथड को यूज करेंगे। अभी तक मैंने आपको हमारा नॉर्मल मेथड बताया, नॉर्मल मेथड से इसको कैसे सॉल्व करेंगे। पहले हम क्या लिखेंगे, पहले हम लिखेंगे कि भैया पीबी कितना है, पीबी कितना है पहले हम वो लिख लेंगे, है ना। पहले पीबी लिखो, पीबी कितना है, यहाँ पर एक है, यहाँ पर एक है। पहले यहाँ पर हम बॉर्डर बना लेते हैं, यहाँ पर एक है, यहाँ पर भी एक है। आगे बात करते हैं हम NO3 की, आगे बात करते हैं हम NO3 की। NO3 कितने हैं, यहाँ पर दो हैं, यहाँ पर कितने हैं, यहाँ पर एक है। उसके बाद हम करते हैं किसकी, हम K की बात कर लेते हैं, हमारे पोटेशियम की बात कर लेते हैं। पोटेशियम कितना है भैया, एक है, वहां पर भी कितना है, एक है। और लास्ट एंड फाइनल हमारा कौन सा है, लास्ट एंड फाइनल हमारा बच गया आयोडी, आयोडाइड, वो कितना है यहाँ पर एक, वहां पर कितना है दो। बैलेंस करने के लिए क्या करना होगा, सबसे पहली चीज NO3 को हमें यहां पर दो से मल्टीप्लाई करना होगा। तो मैं क्या करूंगा, इस पूरी टर्म को दो से यहां पर मल्टीप्लाई कर दूंगा, ठीक है।
अब जैसे ही मैंने दो से मल्टीप्लाई करी तो हुआ क्या ना कि जो पोटेशियम था ना, पोटेशियम अब वो भी दो से मल्टीप्लाई हो गया, समझ रहे हो, ये थोड़ी बड़ी इक्वेशन है, समझ पा रहे हो, पोटेशियम भी दो से मल्टीप्लाई हो गया ऑटोमेटिकली, क्योंकि ये पूरी इक्वेशन थी, ये पूरी इक्वेशन थी, पोटेशियम भी दो से मल्टीप्लाई हो गया है, यहां पर इंटू टू कर दो, जिसकी वजह से मुझे इसको भी इंटू टू करना पड़ेगा। इस जगह के पोटेशियम को भी मैंने इंटू टू कर दिया है। अब जब मैंने ये इंटू टू करा तो क्या हुआ, आयोडाइड भी इंटू टू हो गई, मतलब ये भी इंटू टू हो गई और ये ऑटोमेटिकली बैलेंस हो गई है। क्लियर है क्या, क्लियर है क्या, क्लियर है क्या, बोलो बोलो जल्दी बोलो, क्लियर है, क्लियर है। बस एक दो का चक्कर था बाबू भैया, है ना, बस दो का चक्कर था, दो दो लगाया दोनों जगह पे और काम तमाम, equation balance, tata bye bye good bye. चलो अच्छा, अब इसको हमारे मेथड से कर लें यार एक बार, है ना, वरना तुम रोते रहोगे प्रशांत भैया वो हमारा वाला मेथड और करा देते तो मजा आ जाता, है ना। आपके वाले मेथड से कर लेते हैं। देखो करना क्या है, ये मेथड बहुत ज्यादा यूनिक है और इसको आप बहुत ध्यान से सुनेंगे और बिल्कुल फोकस में आ जाओ, और जहां पर मैं बात कर रहा हूं फोकस की तो वहां पर मैं मजाक नहीं करता हूं, ध्यान से बिल्कुल फोकस से देखना। देखो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, हम ये मेथड जो है ना ये बहुत अच्छा मेथड है, आप समझना। हम कोफिशिएंट्स दे देंगे, मैथ के अंदर कोफिशिएंट पढ़ते हो ना, कोफिशिएंट, इसको हम बोलते हैं कोफिशिएंट मेथड। हम क्या करेंगे, हर एक टर्म के लिए कोफिशिएंट ले लेंगे। जैसे कि इसके लिए मैंने कोफिशिएंट ले लिया, इस टर्म के लिए, इस टर्म के लिए मैंने क्या कोफिशिएंट ले लिया, इसके लिए मैंने ले लिया ए, इसके लिए ले लिया बी, इसके लिए लिया सी और इसके लिए लिया डी, ठीक है। अब हम कोफिशिएंट को बैलेंस करेंगे, ध्यान से समझते चलना। लेड, इसके कितने हैं, एक, तो यहां पर मैं लिख देता हूं वन इंटू ए, समझते चलना, थोड़ा डिफिकल्ट है बट अगर आदत लग गई, ये बेस्ट मेथड है और बहुत आसान मेथड है इक्वेशंस को बैलेंस करने का। कितनी ही कॉम्प्लेक्स इक्वेशन हो आराम से कर लोगे। वन इंटू ए, ठीक है, वन इंटू ए। अब हमें इसको बैलेंस करना है, यहां पर, यहां पर इससे बैलेंस करना है, तो यहां पर भी एक ही है, तो हम इसको लिख देते हैं वन इंटू डी। पहली इक्वेशन बन गई, इक्वेशन नंबर वन कर लो। थोड़ी मैथ है, समझेंगे, है ना। शोभित भैया मैथ को मेरे साथ अच्छा पढ़ा पाएंगे, बट मुझे भी आती है, आईआईटी वाईआईटी क्रैक कर रखा है। आ जाओ, तो देखो एनओ थ्री, अब देखता हूं एनओ थ्री, एनओ थ्री के कितने हैं, एनओ थ्री के दो, तो मैं यहां पर लिखूंगा टू इंटू ए, क्योंकि ये ए वाला कंपाउंड चल रहा है ना, टू इंटू ए इधर उठाया, यहां पर कितना है एक, वन इंटू सी, कितना वन इंटू सी। ये क्या हो गया मेरा, ये हो गया मेरा इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। एकदम क्लियर चल रहे हैं क्या, एकदम क्लियर चल रहे हैं क्या, बताओ। आगे बढ़ते हैं, यहां पे उठाया, ये क्या है के, ये एक ही है, तो one into B is equals to, यहां पर के उठाओ, ये भी एक ही है, वन इंटू सी। क्लियर है, इक्वेशन थ्री चल रहे हैं। मुझे पता है, मुझे पता है थोड़ा मुश्किल लग रहा है, टेंशन मत लो, भरोसा रखो, भरोसा रखो, है ना। अगला, अगले पे आ जाओ। अगला क्या बच गया अपना, आयोडाइड। ये यहां पर कितना है, one into B is equals to, यहां पर दो हैं, यहां पर दो हैं, बेटा ध्यान से देखना, यहां पर दो हैं, तो टू इंटू डी। अब हमने क्या करा, चार इक्वेशन बना दी, Maths है ये, सिंपल Maths. अभी आगे और इक्वेशन से कराऊंगा, आदत पड़ेगी। चार हमने इक्वेशन बना दी, अब हमें क्या करना है, किसी भी एक वेरिएबल को हमें वन मान लेना है, वन। जैसे किसी भी एक वेरिएबल को वन मान लो, यहां पर किसी भी एक को मैं क्या मानता हूं, अज्यूम कर लेता हूं a is equals to one. मैंने अज्यूम कर लिया, मैंने अज्यूम कर लिया, मेरी मर्जी मैं कुछ भी अज्यूम करूं यार, Maths में तो ऐसे ही करते हैं ना टीचर की, कुछ भी अज्यूम कर लेते हैं। मैंने अज्यूम कर लिया a equals to one. अब देखो जैसे ही a की वैल्यू वन हुई, जैसे ही a की वैल्यू वन हुई तो d की वैल्यू भी वन हो गई, मतलब यहां पर हमारी d की वैल्यू निकल के आती है d is equals to one. A की वैल्यू जैसे ही वन हुई तो c की वैल्यू कितनी आती है, यहां से, यहां से देखना c की वैल्यू कितनी आई, c is equals to two, ठीक है। जब c की वैल्यू टू आ जाती है तो यहां पर b की वैल्यू कितनी निकल के आती है, b is equals to two, ठीक है। क्लियर है क्या, क्लियर है क्या? और d तो हमने निकाल ही दिया था, तो हमें पता चल गया a क्या है वन, b क्या है टू, c क्या है टू, d क्या है वन। अब आपको कुछ नहीं करना है, वो जो हमने A B C D coefficient लिए थे ना, वहां पर आपको पुट कर देनी है वैल्यू। यहां पर हमने ए लिया था तो इसके आगे लगा दो वन, बी लिया था हमने इसके आगे क्या लगा देना, इसके आगे हमें लगा देना कितना टू, मल्टीप्लाई बाय टू कर दो। सी की वैल्यू कितनी थी टू, तो यहां पर भी टू लगा दो। और लास्ट क्या आई, डी की वैल्यू कितनी आई वन, तो इधर भी वन लगा दो। ये हो गई क्वेश्चन बैलेंस, हो गई, हो गई, हो गई क्या, बताओ बताओ। हाँ एक बार और समझेंगे, टेंशन की बात नहीं है, अगला सवाल भी तो है, अगला सवाल भी तो है, बट ट्राई करो उसको समझने की। अभी तुम्हें लग रहा है ये मेथड मुश्किल है, देखो जो आपके लिए मेथड आसान है उससे करो। मैं नहीं बोलता कि आप वो जो आपका जो मेथड इससे पहले मैंने प्रैक्टिस कराया वो मेथड मुश्किल है, बट ये मेथड अगर आप सीख गए ना तो आप कभी भी उस मेथड पे वापस नहीं जाओगे। पता है क्यों? क्योंकि इससे कितनी ही कॉम्प्लेक्स, कितनी ही कॉम्प्लेक्स इक्वेशन आ जाए आप सारी सॉल्व कर सकते हो, वो भी बस इक्वेशन बनाकर, ठीक है। तो जिसकी अगर मैथ बढ़िया है ना तो भैया उसके लिए तो ये तो मतलब ऐसी चीज है जिसमें कि उसे प्यार हो जाएगा। मैं बता रहा हूं, धीरे धीरे करके आ जाओ यार, एक क्वेश्चन और कर लें फिर आपको और समझ आएगा। इसी टेक्निक से करते हैं, आ जाओ इसी टेक्निक से करते हैं ये वाला सवाल। आए करें एक बार, अपने अपनी कॉपी पेन निकाल लो यार, कॉपी पेन निकाल लो यार, है ना। यहाँ पर अभी लेक्चर ले रहे हैं तो कॉपी पेन I hope सबकी निकली होंगी, अगर नहीं निकली है तो बेटा पिक्चर नहीं दिखा रहा हूं, है ना। यहाँ पर एनिमल मूवी नहीं चल रही है कि तुम सोच रहे हो अरे यार यहाँ तो अभी रणबीर कपूर आएगा एनिमल मूवी चल रही है, ना ना ना, बातचीत चल रही है, आ जाओ पढ़ाई करें। एफ ई एस टू, इसका क्या करें, अपनी इक्वेशन से बनाते हैं, ठीक है। पहला वेरिएबल हमने ले लिया ए, दूसरा हमने ले लिया बी, तीसरा हमने ले लिया सी, चौथा हमने ले लिया डी। एकदम क्लियर है, एकदम क्लियर है। आ जाओ भैया अब सॉल्व कर लेते हैं। अब क्या करूंगा मैं, पहले मैं देखता हूं आयरन, आयरन कितना है एक, तो one into A is equals to, यहां पर आयरन कितना है दो, तो लिख देता हूं टू इंटू सी, पहली इक्वेशन। देखते चलेंगे हम, देखो मैं थोड़ा फटाफट कर रहा हूं, पहली चीज मैंने <clears throat> बहुत आसान से करी, अब दूसरा मैं थोड़ा फटाफट करूंगा। आ जाओ, दूसरे में क्या एस टू, एस टू उठा लो बेटा, एस टू उठा लो, कितने हैं सल्फर, कितने हैं दो है ना, तो लिख दूं यहां पर two into A is equals to, sulphur कितने हैं यहां पर, यहां पर कितने हैं, यहां पर कितने हैं, अरे भैया ये कितने हैं, एक ही है ना, वन इंटू डी लिख दूं, वन इंटू डी कितना हो गया, इक्वेशन टू। बोर्ड थोड़ा गंदा भी हो गया है, हाँ चलो कोई नहीं, काम चल जाएगा, है ना। अब ये क्या था मेरा, ये क्या है मेरा O2। अब ध्यान से देखना, O2 हम मतलब ऑक्सीजन को हम काउंट करेंगे, मतलब ऑक्सीजन के दो मॉलिक्यूल्स हैं, तो यहां पर मैं लिख देता हूं कितना, टू इंटू बी। क्लियर है, क्लियर है। अब यहां पर देखो ऑक्सीजन कितने हैं, ये है तीन और ये है दो, ये है तीन और ये है दो। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, ध्यान से देखना, इसको हम कैसे लिखेंगे, इसको हम लिखेंगे three into C, three C plus कितना, टू डी, कितना लिखेंगे, टू डी। ये हो गई हमारी इक्वेशन नंबर थ्री। तीन इक्वेशन बन गई। बस अब कुछ नहीं करना है, तीन इक्वेशन हमारे पास है। किसी भी एक चीज को वन मान लो, किसी भी एक चीज को वन मान लो जो आपको आसान लग रहा है, जिससे आप आंसर बहुत जल्दी निकाल सकते हो। मुझे क्या आसान दिख रहा है ना इस केस के अंदर, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ए यहां पर दो दो बार आ रहा है, तो मैं क्या करूंगा, वही अपना let A is equals to one, मैंने वही, मैं तो अपना लेट कर लेता हूं ए इक्वल्स टू वन, बस उतना ही मेरा काम है। अब क्या करूंगा, ए की वैल्यू हम पुट करते करते चलेंगे, बहुत आसान हो गया अब तो। ए की वैल्यू आप पुट करोगे, ए की वैल्यू आपने यहां पर पुट करी तो सी की वैल्यू कितनी आ गई, या फिर ऐसा करते हैं इसके अंदर कोई और चीज चेंज कर लें, बताओ कोई और चीज चेंज कर लें, ए की वैल्यू डाल दें, बताओ <coughs> जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, बोल यार फटाफट बोल, फटाफट फटाफट बोल, फटाफट बोल। बिल्कुल बिल्कुल सही है, लोगों के आंसर आ गए। ए की वैल्यू पुट कर लो, ए की वैल्यू आप पुट करोगे तो सी की वैल्यू आ जाएगी आपकी वन बाई टू। ये पिंक वाला कलर दिख रहा है क्या स्क्रीन के ऊपर, दिख रहा है क्या? चेंज कर लेते हैं यार, लोगों को दिखता नहीं है कलर, पता नहीं क्यों। ठीक है, देखते चलेंगे देखते चलेंगे। अपना क्या आ गया वन बाई टू। उसके अलावा क्या है, यहां पर आप पुट करोगे तो अपनी डी की वैल्यू आ जाएगी यहां से टू, डी की वैल्यू आ जाएगी अपनी टू। अब ये लास्ट इक्वेशन है, यहां पर आप पुट करना, यहां पर आप पुट करना, इधर से आपकी बी की वैल्यू आ जाएगी। बी क्या है, two B is equals to three by two plus D की वैल्यू कितनी थी, डी की वैल्यू टू थी, प्लस फोर। कितनी निकल गई, कितनी निकल गई बी की वैल्यू? अरे हाँ मुझे पता है, मुझे पता है थोड़ी कॉम्प्लेक्स इक्वेशन है, मुझे पता है थोड़ी कॉम्प्लेक्स इक्वेशन है, जल्दी करो ना सोल्व। मैथ मैथ यार, मैथ नहीं आती क्या तुम बच्चों को? हैं शोभित सर से बोलना पड़ेगा कि सर इनके तो मैथ में जो हाथ हैं बहुत ज्यादा तंग है, बहुत ज्यादा तंग है, है ना, मैथ में इनके जो हाथ हैं वो एकदम बहुत ज्यादा तंग है। देखते चलेंगे देखते चलेंगे, इसको सॉल्व कर लो फटाफट। कितना आ रहा है, कितना आ रहा है? अरे बी की वैल्यू कितनी आ रही है यार, बोल यार जल्दी। इलेवन बाय फोर आ गई क्या, इलेवन बाय फोर आ गई क्या? देखते चलो, आ गई क्या, आ गई? डन है, डन है। लैग नहीं यार, लैग नहीं है। इलेवन बाई टू आ गई ना, इलेवन बाई फोर आ गई ना, ठीक है। अब आपको कुछ नहीं करना है, आपको जितनी भी इक्वेशंस है ना उन सभी को पुट कर देना है। ए की वैल्यू हमने वन ली थी, हमने क्या करा था, बी की वैल्यू हमारी, बी की वैल्यू हमारी इलेवन बाई फोर आ गई थी, उसके अलावा सी की वैल्यू वन बाई टू आ गई थी और डी की वैल्यू टू आ गई थी। बट इस क्वेश्चन को मैं इसलिए लेकर आया क्योंकि इसके अंदर आंसर आ रहा है फ्रैक्शन में। अब जब आंसर फ्रैक्शन में आता है ना तो बच्चे लिखते हैं भैया यार आंसर फ्रैक्शन में आ रहा है। अच्छा इलेवन बाई टू आ रहा है क्या? इलेवन बाई टू आ रहा है क्या? एक मिनट, इलेवन बाई टू आ रहा है क्या? अरे मूर्ख हो, कैसी बातें कर रहे हो? ये इलेवन बाई टू कौन लिख रहा है? थप्पड़ खाने, यहाँ पर टू भी लिख रहा है ना, ये टू भी तो स्विच करना पड़ेगा ना नीचे। भैया तुम्हारी मैथ जो है ना उसको तो मैं प्रणाम कर रहा हूं दूर से, है ना, शोभित सर से बोलूंगा इनकी मैथ एकदम सही कर लो। तो देखो हमारे आगे इलेवन बाई फोर, अब यहां पर जो आंसर है ना वो बहुत ज्यादा फ्रैक्शन में आ रहा है। अब हम क्या करेंगे, जितने भी हमारी टर्म्स आई है ना उनको हम चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। इसको चार से मल्टीप्लाई कर दो, सारी टर्म्स को चार से मल्टीप्लाई कर दो और वो हमारा फाइनल आंसर आएगा। अब ये जो सवाल है ना, ये जो सवाल है ना, इस सवाल को आप एक बार हिट एंड ट्रायल वाले मेथड से करना, जो तुम मेथड करते हो स्कूल के अंदर, तुम्हारी ना दुनिया हिल जाएगी इस सवाल को करने में। इस सवाल के अंदर इतनी मेहनत लगनी है हिट एंड ट्रायल मेथड से, जबकि ये जो मेथड है एकदम एक्यूरेट है, इसमें आंसर कभी गलत नहीं आएगा। चार से मल्टीप्लाई कर दो, चार से मल्टीप्लाई कर देते हैं सबको, है ना। चार से मल्टीप्लाई करने के बाद आंसर आया, ए की वैल्यू चार से मल्टीप्लाई होके ये आ गई, बी की वैल्यू कितनी आ गई, बी की वैल्यू आ गई अपनी कितनी आ गई, ग्यारह आ गई ना, ग्यारह आ गई। सी की वैल्यू कितनी आ गई, सी की वैल्यू अपनी चार से मल्टीप्लाई कर दो तो आ गई कितनी, दो, ठीक है, आ गई। एबीसी की वैल्यू आ गई, एबीसी की वैल्यू आ गई, और डी की अपनी वैल्यू, तो डी की वैल्यू अपनी आ गई आठ, ठीक है। बताएं बताएं बताएं, कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई दिक्कत, कोई समस्या नहीं आया ये वाला समझ में, कोई दिक्कत नहीं। मुझे पता है वाला क्वेश्चन कॉम्प्लेक्स था, ये क्वेश्चन अगर आता है ना पेपर के अंदर तो लोगों की दुनिया हिल जाती है इन सवालों को करने में। थोड़ा टफ साइड का ही सवाल उठाकर लेकर आया हूं। यहां पर हम करेंगे ना काम, अगर हम बात करेंगे ना तो हम बिल्कुल डीप में घुसकर बात करेंगे, छोटी मोटी बातें नहीं करेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से हम इक्वेशंस को सॉल्व करके हमारे आंसर को निकाल रहे होते हैं। अगर अब भी समझ नहीं आया कोई दिक्कत नहीं है, आगे हम और इक्वेशन को ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है यार, तुम बोलो तुम्हें क्या क्या चाहिए, तुम्हारे लिए सब कर देंगे, सब कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसको भी उठा लेते हैं यार, लो आ जाओ, इसको उठा लो, अपने वाले मेथड से करते हैं, हिट एंड ट्रायल से तुम कर लोगे, वो तुम्हें आता है, वो तुम्हें आता है, ठीक है। अब हमें कुछ नहीं करना, इसके अंदर हम उसी वाले मेथड से चलते हैं, A B C D, clear है, आ जाओ भैया। ए हम क्या करते हैं, ए एल है तो one into A is equals to A L के कितने हैं, दो हैं, क्लियर है क्या, क्लियर है क्या, बोलते चलेंगे हाँ या ना में, ठीक है, क्लियर है क्या। चलो टू इंटू सी, पहली इक्वेशन, पहली इक्वेशन, इक्वेशन फास्ट बना रहा हूं, ध्यान से एक बार फोकस के साथ करते रहेंगे। हाइड्रोजन कितने हैं, हाइड्रोजन कितने हैं, यहां पर है अपने दो हाइड्रोजन, तो two into B is equals to, वहां पर कितने हैं, वहां पर भी अपने दो हैं, तो टू इंटू डी, ये कितनी बन गई हमारी इक्वेशन नंबर टू। अगली इक्वेशन, <coughs> अगली इक्वेशन एसओ फोर देख लो, एसओ फोर कितने हैं, यहां पर तो एक ही है, तो one into B is equals to, यहां पर कितने हैं, यहां पर भैया तीन है, एसओ फोर तीन है ना, ये सारी चीजें नोटिस करते चलना है। ये आ गई अपनी तीसरी इक्वेशन, ये आ गई अपनी तीसरी इक्वेशन, ठीक है। अब इसमें से वन किसको मानना है, वन किसको मानना है बताओ, किसकी कुर्बानी दोगे इस बार, किसकी कुर्बानी दोगे, किसकी कुर्बानी दोगे इस बार, किसको वन बनाए बताओ, बताओ, चार से मल्टीप्लाई पिछले सवाल में इसलिए किया गया क्योंकि हम जब भी किसी इक्वेशन को बैलेंस करते हैं ना मेरे दोस्त, तो हम उसे फ्रैक्शन में नहीं लिख सकते। तुम लिख रहे हो eleven by four into S O four, ऐसा नहीं कर सकते। हमें बैलेंस करने के लिए लास्ट स्टेप होता है कि हम जो पूरी इक्वेशन है ना उसको हम फ्रैक्शन में ना लिखें, ठीक है, इंटीजर टर्म्स में चल जाता है। ये तीन इक्वेशन बन गई, किसको बना दे, बकरा किसको बनाया जाए, बकरा किसको बनाया जाए, यहाँ पर सी को बना दे क्या, सी को बनाएंगे तो आसानी रहेगी, सी को बना देते हैं यार, सी बड़ा आसान है। वैसे बी को बनाओगे तो भी हो जाएगा, बी बनाएंगे थोड़ा फ्रैक्शन में आएगा, सी को बना लेते हैं, C is equals to one, बकरा बनाया जाए, आ जाओ। अब क्या करेंगे, सी की वैल्यू यहां पर वन पुट करी तो ए की वैल्यू कितनी आ गई यहां से, ए की वैल्यू कितनी आ गई, ए की वैल्यू यहां से आ गई ए इक्वल्स टू टू, ठीक है। इस इक्वेशन में देखो, इस इक्वेशन में मैंने पुट करा, इस इक्वेशन में मैंने पुट करा सी की वैल्यू वन, तो कितनी आ गई बी की वैल्यू, बी की वैल्यू आ गई अपनी थ्री, ठीक है। बी की वैल्यू हमारे पास थ्री है और B is equals to D है, हमें पता है, ये वाली इक्वेशन हमें पता है, तो मतलब डी की वैल्यू भी कितनी आ गई three. A B C D क्या हमने सारे निकाल दिए, क्या हमने सबका उत्तर निकाल दिया? अब हम क्या करेंगे, इक्वेशन में पुट कर देंगे। हिट एंड ट्रायल से करके देखना, इससे ट्रायल करके देखना, जो आपको आसान लगे उससे करो, कोई दिक्कत नहीं है। ए की वैल्यू कितनी आई थी, ए की वैल्यू कहां थी, ए की वैल्यू आई थी टू, इसको दो से मल्टीप्लाई करेंगे। बी की वैल्यू कितनी आई थी, बी की वैल्यू कहां थी भैया, बी की वैल्यू थी थ्री, इसको हम थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। अपनी सी की वैल्यू कितनी आई थी, सी की वैल्यू हमने वन ही पुट करी थी, तो ये वन कर देंगे। और डी की वैल्यू कितनी आई थी, डी की वैल्यू भी थ्री आई थी, इसको हम थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये हमारी फाइनल इक्वेशन। बताओ, लाजवाब बेमिसाल मेथड, सालों साल से चला आ रहा है, है ना, मजेदार मजेदार। सर जी समझ नहीं आ रहा यार, अब क्या करूं मैं, तुम बताओ, नाचूं, नाच नाच के पढ़ाऊं, कपड़े खोल दूं, कपड़े फाड़ दूं, क्या करूं ऐसा मैं, और क्या कर सकता हूं? तीन सवाल सेम मेथड पर करा, अब मैं अब मैं क्या करूं, तुम बताओ, अब मैं इसके अलावा क्या कर सकता हूं यार, है ना। मजाक से हट के यार, I know मतलब मेथड थोड़ा सा यूनिक है, बट अगर मजा आए इस मेथड में से करो, वरना अपना वो बेसिक मेथड तो है, बेसिक मेथड तो दुनिया करती है, कोई दिक्कत नहीं है ना। चलो आ जाओ, आगे से एकदम क्लियर होगा। आ, ये कुछ सवाल है, इनको हम होमवर्क दे देते हैं, इनको हम होमवर्क दे दें, क्या कर लोगे, क्या कर लोगे क्या इस सवाल को, इस सवाल इस सवाल को बता दो, इस सवाल को बता दो, है ना, इस सवाल का एक बार लिख दो। मैं आपको बस इन सबके ना ए बी सी डी नाम दे रहा हूं, है ना, ये ए, ये बी, ये सी, ये डी, इन चारों के पास मुझे नंबर लिख दो कमेंट के अंदर। ए की वैल्यू वन या टू, बी की वैल्यू थ्री फोर, सी की वैल्यू टू, जितनी भी आ रही है आपके नंबर दे दो। इसको हम नॉर्मल मेथड से करोगे चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, नॉर्मल मेथड से कर लो, है ना, जैसा हम करते हैं कि एफ ई के कितने कम है, एफ ई के कितने टू है, जो अपना नॉर्मल मेथड है उससे कर लो, एबीसीडी वाले मेथड से मत करो, नॉर्मली कर लेना, ठीक है।
लोगों के आंसर आ भी गए हैं, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अब इस वाले को हम नॉर्मल मेथड से कर लेते हैं, जिन बच्चों को वो वाला समझ नहीं आ रहा, नॉर्मल मेथड आप देख लेना। देखो सबसे पहले हम एफ को पकड़ते हैं, एफ को मैंने पकड़ा तो मेरा यार एफ यहाँ पर एक है और वहां पर मेरा एफ कितना है, वहां पर मेरा एफ यार भैया दो है। फिर मैंने पकड़ा किसको, किसको पकड़ा मैंने, सल्फर को, सल्फर को मैंने पकड़ा तो सल्फर यहां पर मेरा एक है और यहां पर कितना है मेरा सल्फर, एक और दो, तो मेरे सल्फर यहां पर दो हैं। उसके बाद मैंने पकड़ा किसको, ऑक्सीजन को, तो ऑक्सीजन भैया मेरा यहां पर चार है और इधर कितना है, इधर गिनते चलना भैया बहुत ज्यादा है, तीन दो कितने हो गए पांच और एक और तीन आठ, तो यहां पर हो गया आठ। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं क्या करूंगा, सबसे पहले जो मेरा काम बनता है ना वो क्या है कि मैं अपने जो आयरन है ना, आयरन भैया को मैं एकदम वो कर लूं कि हाँ आयरन भैया तुम्हें मैंने बैलेंस कर दिया, तो मैं इसको दो से मल्टीप्लाई कर दूंगा। बट जैसे ही मैंने इसको दो से मल्टीप्लाई करा ना तो एक समस्या खड़ी हो गई, क्या कि पहले ऑक्सीजन यहां पर तीन थे, बट अब यहां पर जो ऑक्सीजन है ना वो कितने हो गए, अब यहां पर ऑक्सीजन हो गए हमारे छह, ठीक है, ऑक्सीजन ज्यादा बढ़ रहे हैं। बट हमें क्या करना है, हमें तो ऑक्सीजन इस तरफ इंक्रीज करना है, ऑक्सीजन हमें इस तरफ इंक्रीज करना है। अब यही दिक्कत होती है सब्सटीट्यूशन मेथड में, जो मैं आपको बता रहा हूं ना, ये जो हिट एंड ट्रायल मेथड है, इसमें यही दिक्कत होती है। इसमें आपको दिमाग लगाना पड़ेगा कि यार पहले ये करें, बाद में ये करें, बाद में वो करें, इसमें मेहनत लगती है, इसमें मेहनत लगती है। इसी वजह से मैं आपको कह रहा था वो वाला मेथड आसान है। बट हाँ, इसमें अगर हम एक, इसमें हम देखें तो हम क्या कर सकते हैं ना, ये जो हमारा जो पहला वाला है ना, इसको अगर हम टू से मल्टीप्लाई कर लेंगे, इमेजिन करो इसको मैंने क्या करा, अच्छा मैंने उसको उल्टे वाले को कर दिया कि टू से multiply, sorry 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 sorry, एक मिनट, इसको तो मिटा दो, सॉरी सॉरी माय मिस्टेक, इसको टू से मल्टीप्लाई कर लो। इसको टू से मल्टीप्लाई करोगे तो कौन कौन से हो गए हमारे, सारे बैलेंस हो गए क्या, गिनते चलेंगे, सारे बैलेंस हो गए क्या, सारे बैलेंस हो गए क्या, सारे बैलेंस हो गए क्या, सही है सही है सही है, एकदम सही है, एकदम सही है, अरे तुम्हारा आंसर सही है, अरे यार तुम एकदम सही है, तुम्हारा आंसर सही है, सही था सही था सही था। इसकी वैल्यू टू आएगी, आप जैसे ही इसको टू पुट करोगे तो ये सारी इक्वेशन अपनी बैलेंस हो गई। ये तो बड़ी सिंपल इक्वेशन दे दी थी यार तुम्हें, है ना, two one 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 आ रहा है, <coughs> टू वन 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 आ रहा है, राइट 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 राइट। यार मैंने देखा नहीं कि प्रोडक्ट कौन सा था, थोड़ी बहुत छोटी मोटी गलतियां तो हमारे से भी होती है ना, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ फिर लिख रहे हो तुम सर मोए मोए हो गया, तुम मानोगे नहीं ना। अगली क्लास कब है, अगली क्लास कब है? अच्छा वो जो मेथड था वो वेरिएबल मेथड था जो मैं करा रहा था, ठीक है। अगली क्लास यार आपकी कल तो शोभित भैया की क्लास होगी, फिर हम ऐप में मिल रहे होंगे आराम से बैठ के ऐप में हम बातचीत करेंगे। ये आपका होमवर्क सवाल है, इसको नोट कर लेना, ये आपका होमवर्क सवाल है, इसके ऊपर हम जब हम डाउट सेशन लेंगे चार क्लास के बाद, उसमें हम डिस्कस करते हैं सारे जितने भी हमारे सवाल हैं, इसको नोट कर लेंगे, ठीक है ठीक है, डन है क्या, डन है क्या, जल्दी बताएं, जल्दी बताएं।
जल्दी बताएं, ठीक है, नोट कर लिया ना, स्क्रीनशॉट वगैरह ले लो, ठीक है। चलिए अब हम बात कर रहे हैं टाइप्स ऑफ रिएक्शन की। टाइप ऑफ रिएक्शन वैसे तो हम अगले लेक्चर के अंदर पूरा का पूरा बैठ के पढ़ाई करेंगे, बट अभी मैं आपको ऊपर ऊपर से समझा देता हूं टाइप ऑफ रिएक्शन होती कितनी प्रकार की है। नया टॉपिक, नई शुरुआत विद जोश मीटर। कमेंट में करेंगे कितना है आपका जोश मीटर, है ना। तो देखो हम अलग अलग टाइप की रिएक्शन पढ़ेंगे, कॉम्बिनेशन रिएक्शन पढ़ेंगे, डीकंपोजिशन रिएक्शन पढ़ेंगे, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन पढ़ेंगे, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन पढ़ लेंगे, ठीक है। और एक्सोथर्मिक एंडोथर्मिक वो अलग चीज होती है, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। आ जाओ, कॉम्बिनेशन रिएक्शन के अंदर होता क्या है, देखो नाम से पता चल रहा है, दो सब्सटेंस होंगे, दो रिएक्टेंट होंगे, वो दोनों आएंगे, दोनों कहेंगे कि हम कुछ मिलके बनाते हैं। तो उन्होंने क्या करा, दोनों मिले और उन्होंने मिलके बनाया। जैसे कि मैंने तुम्हारे शोभित भैया और दिगराज सर ने सोचा कि यार कुछ मिलके बड़ा बनाते हैं, हमने क्या बनाया, Next Toppers. तो हमारी क्या थी, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। सिमिलरली जब हमारे क्या होते हैं, अलग अलग कंपाउंड, अलग अलग रिएक्टेंट्स मिलते हैं और एक प्रोडक्ट बनाते हैं, उसको हम बोलते हैं कॉम्बिनेशन रिएक्शन। जैसे कि इसका एक एग्जांपल होता है, ध्यान से देखिएगा, एक एग्जांपल बता रहा हूं जो कि मैंने आपको शुरू में बताया था, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ मिलता है, क्या बनाता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड। अब देखो जितनी भी इक्वेशन मैं यहां पर लिख रहा हूं ना, आपको सारी बैलेंस्ड मिलने वाली हैं, क्योंकि हमने बैलेंसिंग सीख ली है ना भैया। जब हमने बैलेंसिंग सीख ली है तो हम लोगों को दिखाएंगे ना कि हमें तो आता है, हमें तो आती है बैलेंसिंग, है ना। तो ये होती है हमारी क्या, कॉम्बिनेशन, ठीक है। जब दो अपने कंबाइन होते हैं, ये एक इसका एग्जाम्पल है। जितनी भी एक्टिविटीज आएंगी वो मैं आगे करवाता जाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां पर इसका एक one of the most important example जो हमारा कॉम्बिनेशन रिएक्शन का होता है ना, वो कौन सा होता है, वो हमारा होता है क्विक लाइम। ये भी मैं आपको बता चुका हूं, स्टार्टिंग में बताया था क्या कि भाई कैल्शियम ऑक्साइड जो होता है वो पानी से मिलता है और वो क्या बनाता है हमारा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। और इस रिएक्शन के अंदर हीट रिलीज होती है। अब ध्यान से सुनना, जिस जिस रिएक्शन के अंदर हमारी हीट रिलीज होती है ना, उसको हम बोलते हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शन। जिसके अंदर मेरी हीट रिलीज हो रही है एक्सोथर्मिक, ठीक है। जिसके अंदर हमें हीट देनी पड़ रही है, गर्म करना पड़ रहा है, वो क्या है, एंडोथर्मिक। क्या है, endothermic. Exothermic are those reactions जिसके अंदर हमारी हीट रिलीज होती है। एंडोथर्मिक, एक्सोथर्मिक के अंदर हीट रिलीज, एंडोथर्मिक के अंदर हीट हमें देनी पड़ती है। एक्सो एंडो, एक्सो का मतलब बाहर, एंडो का मतलब अंदर। एकदम क्लियर रहना चाहिए, एकदम क्लियर रहना चाहिए। क्या ये पॉइंट हमें एकदम क्लियर है? अब ये जितना भी पॉइंट है इसके बारे में हम कल डिस्कशन कर रहे होंगे। अभी मैं आपको ऊपर ऊपर से बता देता हूं जो हम रिएक्शंस हम पढ़ने वाले हैं। अगली हमारी रिएक्शन है डीकंपोजिशन रिएक्शन। इन सारी रिएक्शन को कल डिटेल में पढ़ते हैं बैठकर। अभी हम बात करते हैं डीकंपोजिशन की। तो इसमें क्या होता है ना, इसके अंदर रिश्ते टूट रहे होते हैं, है ना। इसके अंदर क्या हो रहा होता है, रिश्ते टूट रहे होते हैं। कैसे?
इसके अंदर ऐसा होता है कि आपका एक कॉम्बिनेशन है, एक कंपाउंड है। अब ये जो कंपाउंड है ना, ये किसी बाहर वाले इंसान की वजह से, बाहर वाले कंपाउंड की वजह से उन दोनों का क्या है ना, रिश्ता टूट जाता है और वो दोनों अलग अलग हो जाते हैं। जैसे कि एक एग्जांपल ले लेते हैं, ये क्या है मेरा कैल्शियम कार्बोनेट। अब इसको अगर मैं हीट करूंगा ना तो ये क्या होगा, टूट जाएगा। क्या होगा, टूट जाएगा। किसमें, एक तो इसमें, एक इसमें। ये क्या है अपनी कार्बन डाइऑक्साइड CO2। ये क्या होता है, डीकंपोजिशन रिएक्शन। डेफिनेशन पढ़ते हैं, decomposition reaction है type of chemical reaction in which a single compound break into two or more compounds. Definition clear है। एक्टिविटीज को कल कर रहे होंगे, अभी मैं बस आपको ऊपर ऊपर से समझा रहा हूं कौन कौन सी रिएक्शंस मेजरली हैं। मुझे पता है तुम्हें अभी नींद आने लगेगी क्योंकि समय हमारा खत्म हो चुका है, अराउंड दस बज गए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पहला लेक्चर वैसे भी हमें शॉर्ट ही रखना था, ठीक है। टाइप्स ऑफ डीकंपोजिशन रिएक्शन वगैरह हम सब कल पढ़ेंगे, एक्टिविटीज सारी पढ़ेंगे। अब हम बात कर लेते हैं उसके आगे कौन से रिएक्शन की, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन की। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होता है, किस किस को पता है? अरे किस किस को पता है? चिंटू लाल की कहानी किस किस को पता है, जल्दी बताएं। चिंटू लाल की कहानी किस किस को पता है? देखो अब आपको मैं बताता हूं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में क्या आता है ना हमारा, आपको मैं बताता हूं, बहुत ध्यान से समझना डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या है। देखो ये है मेरा चिंटू लाल जो कि तुम हो, ठीक है, ये है मेरा चिंटू लाल, ठीक है, और ये है तुम्हारी महबूबा। कौन है तुम्हारी महबूबा, ठीक है। अब हुआ क्या, अब हुआ क्या, आप दोनों के बीच में एक नया लड़का आ जाता है जो कि है अपना मिंटू लाल। अब इसकी थी बॉडी, ये था तुमसे बहुत ज्यादा स्मार्ट, क्या था, इसके पास थी बॉडी, इसके पास थी बड़ी लंबी कार। तो ये कौन है हमारा, अच्छा आपकी महबूबा है, और ये है हमारा मिंटू लाल, मिंटू लाल। अब हुआ क्या ना कि आपकी महबूबा ने कहा कि भैया मैं तो तुमको छोड़ के जा रही हूं और आप रह जाते हो अकेले, और ये दोनों एक साथ आ जाते हैं, तो मतलब आप जो थे वो अकेले रह गए और दो लोग, आपकी महबूबा और आपका मित्र, दोनों साथ आ गए। मजाक से हटके इस रिएक्शन को हम बोल रहे होते हैं क्या, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, जहां पर एक कंपाउंड दूसरे कंपाउंड को डिस्प्लेस कर देता है। क्यों? क्योंकि वो बहुत ज्यादा रिएक्टिव था। यहां पर क्या कहानी थी, मिंटू लाल तुमसे ज्यादा स्मार्ट, उस पर बहुत पैसा, उस पर बड़ी बड़ी गाड़ी है ना। इसी प्रकार से कंपाउंड्स जो ज्यादा रिएक्टिव होते हैं वो दूसरे कंपाउंड को तोड़ देते हैं, वो होती है हमारी प्यारी प्यारी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। क्या मिंटू लाल की कहानी से कुछ सीखा? सीखा क्या? जैसे एक रिएक्शन पढ़ लेते हैं, Zn plus C U S O four क्या बनाता है, ये दोनों आए, यहां पर आप देख सकते हो Cu और SO4 दोनों मिले हुए थे, बट ये है हमारी कहानी का मिंटू लाल। मिंटू लाल आया और उसने बोला SO4 को कि मेरे साथ चल, और ये दोनों साथ हो गए और चिंटू लाल मेरा बेचारा दोस्त अकेला रह गया। ठीक है, ये हमारी कहानी थी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन की। सिमिलरली डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो रहा होता है जिसमें दो कंपाउंड इंटरचेंज कर देते हैं, उसका भी एक एग्जांपल मैं आपको दिखा देता हूं। डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का एग्जांपल, जैसे कि हम नॉर्मली ले लेते हैं, एक कंपाउंड है ए और बी, ये दोनों मिलके बैठे हैं, सी और डी दोनों मिलके बैठे हैं। अब इन दोनों ने इंटरचेंज कर लिया, जैसे कि अब क्या हुआ, ए ने डी के साथ पेयर कर लिया, ए और डी बन गए, और सी ने बी के साथ पेयर कर लिया, सी और बी बन गए। ये क्या होता है, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? जल्दी बताओ, क्या सीखने को मिला इस कहानी से, क्या सीखने को मिला इस कहानी से, है ना, है ना, कि तुम्हारा दोस्त भी मिंटू लाल जैसा बिल्कुल हो सकता है। ठीक है, तो ये थी हमारी आज का लेक्चर। अब हम कल पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ रिएक्शन, जो हमने ऊपर ऊपर से आज पढ़ लिया है। इस लेक्चर को ध्यान से सुन के आना, सारी चीजें हमने इसके ऊपर ऊपर से कवर करी। कल हम कॉम्बिनेशन, डिस्प्लेसमेंट, डिकम्पोजिशन और डबल डिस्प्लेसमेंट के जितने भी एग्जांपल हैं, एनसीईआरटी की एक्टिविटीज हैं, वो हम सारी पढ़ रहे होंगे। ऑक्सीडेशन रिडक्शन का जो कॉन्सेप्ट है वो हम पढ़ रहे होंगे। उसके साथ साथ एक लास्ट का छोटा सा टॉपिक है जो अपना रेंसिडिटी और अपना आयरन वगैरह का जो है वो हम पढ़ रहे होंगे। उसमें तो आपको दस मिनट लगने हैं मुश्किल से। वो हम अगली क्लास जो कि डेढ़ घंटे के आसपास की होगी, ऐप के ऊपर ही होगी, तो वो हम उसके अंदर कवर कर लेंगे। तो उससे हमारा क्या होगा ना, पूरा का पूरा जो हमारा सिलेबस है इसका केमिकल इक्वेशन एंड रिएक्शन का ये पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा। गारंटी से बोलता हूं, इसके बाद आपको पच्चीस सवाल और दूंगा ऐप के ऊपर, उतना कर लोगे, एक क्वेश्चन एक सवाल इस चैप्टर से बाहर से उठ के नहीं आएगा, अगर तुम मेरे साथ साथ मेरे नोट्स बनाते चल रहे हो तो, ठीक है, समझते चल रहे हो तो एक सवाल बाहर से नहीं आएगा। ठीक है, कैसी लगी क्लास, कैसी लगी क्लास एक बार बता दो, और एक बार जोश मीटर को भी बोल दो यार, कितना है यार, है हंड्रेड में से है क्या, है या नहीं है यार, बोल यार, है या नहीं है, है या नहीं है, है या नहीं है। ठीक है, मजा आ गया यार आज, बहुत ज्यादा मजा आया। I guess बारह तेरह हजार लोग जुड़े हुए थे, अभी शायद नौ दस हजार हैं, उस समय पर बारह तेरह हजार लोग हमारे साथ जुड़े हुए थे, बहुत मजा आया। अगर मजा आया है, जोश मीटर एकदम हंड्रेड है, एकदम मजा आया है, नोट्स आपको ऐप के ऊपर मिल रहे होंगे। अगर मजा आया है तो भैया बस दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और अगले लेक्चर में मिलते हैं आपके अंदर। शुक्रिया Next Toppers के साथ जुड़ने के लिए, और ये जो पहल है Next Toppers की, इसको हम बहुत अच्छा बनाएंगे आप सभी के लिए। एंड बस एक लाइन बोलूंगा यार कि तुम्हें मेहनत करनी है, ठीक है, डिस्ट्रैक्टेड नहीं होना है। मुझे पता है आज तुम्हारे अंदर मोटिवेशन है, आज तुम पढ़ने बैठ रहे हो, शायद एक दो दिन बाद तुम में वो मोटिवेशन नहीं रहेगी, शायद तुम्हारा दोस्त तुमसे बोलेगा यार कितनी पढ़ाई करेगा, चल बाहर चलते हैं, बट तुम्हारे एग्जाम तक तुम्हें अब नहीं हिलना है। दिसंबर चल रहा है आज के समय पर, दिसंबर जनवरी फेब से तो आपके स्टार्ट हो जाएंगे, दो महीने हमारे पास कुल हैं। लगकर मेहनत कर ली ना, लगकर मेहनत कर ली ना, मैं फिर से बोल रहा हूं, वो जो लाइन है ना कि मुस्कुराए हमेशा छुपाए हैं गम, तुम्हें तो वक्त बताएगा कि कौन है हम, वो लाइन तुम बोल पाओगे अपने रिजल्ट के बाद, ठीक है। शुक्रिया एवरीवन, टेक केयर। चलिए एंड करते हैं, बाय बाय।